ये वो सब गाइस, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another game play video. तो गाइस यार आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. तो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड तुम्हारी ऐसी की तैसी वीडियो का स्टार्टिंग तो भाग साले, तो आप वीडियो शुरू हुई नहीं, इनका पहले शुरू हो जाता। तू आए कहाँ से हो तुम, तुम्हारी ऐसी की तैसी, इधर आ, इधर पांडा वांडा सही लगते हैं मेरे को, तुम बिल्कुल सही नहीं लगते, भगो यहाँ से। तो अभी फिलहाल भाई फ्रेम खराब कर रहे थे यार, सॉरी, मेरे, मेरे मारने का मन बिल्कुल नहीं था। तो हाँ गाइस, तो जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैंने अपने कासल के पीछे जो टाउन हॉल बनाया था उसके अंदर मैंने अपने विलेजर्स को मूव कर दिया था और उसी टाउन हॉल के नीचे बेसमेंट में मैंने उनके लिए एक बढ़िया सा रूम बना दिया था जिसके अंदर उनको रहने के लिए पर्सनल स्पेस मिल जाए। अभी फिलहाल एक पोटैटो फार्म, कैरेट फार्म बनाना है जिससे कि मैं उनकी ब्रीडिंग करवाऊंगा और उनकी पॉपुलेशन और भी बढ़ जाएगी। लेकिन गाइस आज की वाली जो वीडियो है ये बहुत ही ज्यादा अमेजिंग होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम लोग बनाने जा रहे हैं एक खतरनाक सा बहुत ज्यादा तगड़ा गोल्ड फार्म, वो भी नेदर पोर्टल की जो रूफ होती है ना उसके ऊपर। और ये जो गोल्ड फार्म है ना, इससे हमें गोल्ड तो बहुत सारा मिलने वाला है और साथ के साथ मेरे को मिलने वाली है ढेर सारी एक्सपी। अभी आप लोग मेरी एक्सपी देख पा रहे हो 39 हो चुकी है, क्योंकि इस टाइम पर मैं कोई भी एन्चेंटिंग या फिर कुछ भी ट्रेडिंग वगैरह नहीं कर रहा हूं, तो मेरी एक्सपी बिल्कुल कम नहीं हो रही है और मैं इसे और भी ज्यादा बढ़ाना चाहता हूं। और आप लोग सोच रहे हो कि यार सब कुछ तो हो गया, अब गोल्ड की क्या जरूरत पड़ रही है इस बंदे को। मैं बताता हूँ क्या जरूरत पड़, नहीं मैं बताऊंगा नहीं, आपको गेस करना है कि मेरे को क्यों गोल्ड चाहिए इतना सारा। आ, मैं हिंट दे देता हूँ, वो जो गोल्ड है ना गाइस, वो मैं यूज करने वाला हूँ एक ऐसी चीज में जिस चीज का नाम बी से शुरू होता है। आ, उसके लिए भी मेरे को भी बहुत कुछ करना पड़ेगा। मतलब ये आने वाले जो कुछ एपिसोड है ना बहुत ज़्यादा अलग और अमेजिंग से होने वाले हैं। तो फिलहाल गाइस वो जो फार्म है ना, जो गोल्ड फार्म है, अभी उसको बनाने का काम स्टार्ट करते हैं। उसको भाई बनाने के लिए मेरे को जो जो सामान इकट्ठा करना था मैंने बिल्कुल नहीं कर रखा है। मेरे को ये तीनों शलकर बॉक्स खाली करने हैं और इन तीनों शलकर बॉक्स के अंदर जो जो सामान मेरे को इकट्ठा करना है वो मैं सारा रखने वाला हूँ। फिलहाल सबसे पहले इनको खाली करने के लिए ना भाई मैं भाई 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 बहुत ज़्यादा भरे पड़े हैं यार ये तो। मेरे को पता क्या लग रहा है, जो दो चेस्ट है ना, इन दोनों चेस्ट को ऊपर टिकाते हैं, इसी के अंदर सारा सामान डाल देते हैं। भाई देखो अभी जुगाड़ चलता है यार, इसको बाद में ठीक कर देंगे, लुक बाहर में जाए। और गाइस यार अभी ना मेरे को सॉर्टिंग सिस्टम भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि यार ये जो सामान इधर उधर रखने का झमेला है ना, मेरे को बहुत ज्यादा बेकार लगता है, इसमें टाइम बहुत खराब होता है। और अगर ये बन गया ना तो बहुत ज्यादा बढ़िया रहेगा। क्या क्या फालतू सामान मैंने भर रखा है यार, मतलब ये देख रहे हो भाई। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल काफी सारा फालतू का सामान मैंने इसके अंदर स्टोर करवा दिया है। कुछ कुछ चीजें जो मेरे काम आएगी, जैसे कि लीवर हो गया, ये रेड स्टोन तो फिलहाल मेरे काम नहीं आने वाला, ये एमरल्ड्स भी मैं अंदर स्टोर करा देता हूँ। और हाँ मेरे को पिस्टन्स भी चाहिए, मेरे को दोबारा क्राफ्ट नहीं करने पड़ेंगे। तो अभी दो चीजें समझ लो मेरे को यहाँ से मिल गई है। और यहाँ पर मैंने गाइस तीनों शलकर बॉक्स खाली कर दिया है। अभी इन तीनों शलकर, उत्तरी भैंस की टांग, ये पिकेक्स इतनी तेज काम कर रहे हैं ना, इस पे हेस्ट लगा हुआ है, मेरे सामने वाला ब्लैक स्टोन ही निकल गया भाई। रुक जाओ, इसको लगाना पड़ेगा भाई, ये हेस्ट हटाना पड़ेगा, थोड़ा नुकसानदायक है यार, मतलब कि देख रहे हो भाई अपना ही नुकसान हो जाएगा। और अभी फिलहाल ये जो मेरे को एक ब्रूइंग स्टैंड मिला है ना, ये मैं एक बंदे का विलेजर का चुरा कर लाया था, इसको अपने टाउन हॉल में लगाते हैं। भाई ये जो टाउन हॉल है ना, इसको मैं एकदम बढ़िया तरीके से भरने वाला हूँ। अभी फिलहाल तीन विलेजर है, वो विलेजर बढ़ जाएंगे, टेंशन मत करो। इसके अंदर भाई इतने ज्यादा मैं वर्क स्टेशन लगा दूंगा और विलेजर्स कम से कम इसके अंदर भाई पचास साठ तो रखूंगा आराम से। बेसमेंट बड़ी कर देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बेड ही बेड लगा देंगे।
अभी ना फिलहाल गाइस सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ अपने स्टोन फार्म पर, क्योंकि मैं पता क्या चाह रहा हूँ, जो अपना गोल्ड फार्म है, ओ तेरी भैंस की टांग क्रीपर भाई भाई मजे मत लियो। वैसे तू क्या ही कर लेगा, है क्या कर लेगा, क्या कर लेगा, जरा तेरी ऐसी की तैसी। डर लग रहा है तेरे से, डर लग रहा है, निकल यहाँ से भाई। अब तो अपनी स्वॉर्ड इतनी यार ये भाई XP फार्म तो ये कासल बना पड़ा है भाई, मैं क्या बताऊं, इतने ज़्यादा लैंटर्न लगा दिए भाई लाके, फिर भी इतने मॉब्स स्पॉन हो रहे हैं भाई, मैं क्या करूं। मतलब सी लैंटर्न भी लगा दिए, वो ब्लू वाले लैंटर्न भी लगा दिए, ये वाले लैंटर्न भी लगा दिए, टॉर्च ही लगानी पड़ेगी जो पूरे कासल की लुक की ऐसी तैसी करेगी, तब ये मॉब्स स्पॉन नहीं होंगे। और कोई जुगाड़ है तो प्लीज़ कॉमेंट्स में जाकर जरूर बताना। अभी फिलहाल गाइस जल्दी से मैं स्टोन इकट्ठा करूँगा। उन्हीं स्टोन से वैसे देखो हमें ना कोई भी बिल्डिंग ब्लॉक चलेगा, जो जो सामान मैं इकट्ठा कर रहा हूँ ना, मैंने ये सीखा है इसे कैसे बनाया जाता है। शलकर क्राफ्ट ब्रदर को शाउट आउट जाता है इसके लिए भाई, बहुत बढ़िया ट्यूटोरियल था और मेरे को वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। तो अभी फिलहाल देखो सबसे पहले ना हम लोग यहाँ से स्टोन कलेक्ट करते हैं। इन स्टोन से मैं स्टोन ब्रिक्स बनाने वाला हूँ। नॉर्मली अपने काम स्टोन से भी चल जाएगा, बट तुम्हें पता है मेरे को लुक चाहिए, लुक अच्छी होनी चाहिए भाई अपने फार्म की। अभी फिलहाल ये तेरी भैंस की रुको, ये पहले स्वॉर्ड कलेक्ट करता हूँ यार। मुझे ना थोड़े बहुत प्लैंक्स भी लेने पड़ेंगे, क्योंकि अबे यार ये मैंने क्या क्या जुगाड़ कर रखा है भाई ये रास्ते बंद करने के लिए। <laughs> चलो कोई नहीं, अच्छा लगता भाई। वहाँ पर एक गेट नहीं था इसलिए मैंने वो लगा दिया ताकि यार मॉप्स वॉप्स कल को क्रीपर अंदर आकर फूट जाए, अपनी तो मेहनत ढेर हो जाएगी। ओके तो फिलहाल यहाँ से मैंने ये कलेक्ट कर लिया है। मुझे चार प्लैंक्स बनाने, बाकी तुम यहाँ से बाहर में निकलो। ओके तो इन चार प्लैंक्स में बनाने क्राफ्टिंग टेबल। देन भाई ये क्या कर रहा हूँ मैं। तो गाइस देखो मुझे मालूम है आज मेरी आवाज़ काफ़ी डिफरेंट आ रही होगी, तो मेरे को कोल्ड है थोड़ा सा, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, थोड़ा मैनेज कर लेना। हाँ तो गाइस अभी फिलहाल मैं ना काफ़ी सारे यहाँ पर आ, मतलब स्टोन ब्रिक्स बनाने वाला हूँ, तो जितने भी बनेंगे बनाते हैं। और इन्हीं ब्रिक्स का यूज़ करके मैं अपने मतलब कि एक सेकंड यार रुक जाओ, मतलब इन्हीं ब्रिक्स से मैं अपना जो गोल्ड फार्म है वो बनाने वाला हूँ। तो अभी सबसे पहले ना गाइस ये तीनों शलकर बॉक्स मैं इसीलिए लेकर आया हूँ क्योंकि इन तीनों के अंदर ये सारे ब्रिक्स भरने वाला हूँ। इतने ज़्यादा हमें स्टोन की जरूरत है। अगर आप लोग भी बनाना चाहो तो कोई भी मतलब स्टोन यूज़ कर सकते हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है हमें यही वाले यूज़ करने हैं। फिलहाल पहले सबको कन्वर्ट करते हैं। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल मैंने ऑलमोस्ट पूरे के पूरे दो शलकर बॉक्स भर दिए हैं। अभी ना फिलहाल थोड़े बहुत यहाँ पर स्टोन अभी और बन रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उसमें टाइम लगेगा, बस ना काफ़ी सारे फर्नेस जो है ना काम नहीं कर रहे हैं क्योंकि उसके अंदर भाई फ्यूल नहीं है, तो मुझे उसके अंदर कोल डालना पड़ेगा या फिर आ, मतलब कि अगर अपना प्लैंक्स भी डल जाएंगे तो काम हो जाएगा। फिलहाल जितना है उसे कन्वर्ट करते हैं। देन उसके बाद मेरे हिसाब से इतने ब्रिक्स, वैसे ना हमें टोटल फाइव हंड्रेड मतलब कि फाइव हंड्रेड नहीं फाइव थाउजेंड समथिंग ब्रिक्स चाहिए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने ऑलमोस्ट पूरे के पूरे यहाँ पर तीनों शलकर बॉक्स भर डाले हैं स्टोन ब्रिक्स से। बट अभी ना मेरे को एक और शलकर बॉक्स बनाकर लाना पड़ेगा क्योंकि मेरे को ना कम से कम पाँच से छः हज़ार ब्रिक्स चाहिए। तो अभी फिलहाल ये जो तीन है ना इसका मैंने कैलकुलेशन करा था, तो इन तीनों में ना मेरे हिसाब से जहां तक है तो चार हज़ार कुछ जाएगा, मतलब चार हज़ार भी पूरा नहीं हो पाएगा। अभी फिलहाल देखो यहाँ पर तो ये धीरे धीरे बनना शुरू हो रहा है, सबके अंदर कोल डला हुआ है, बट इसमें काफ़ी टाइम लगने वाला है। लेकिन ये जो नीचे हॉपर्स है ना ये पूरे फुल हो रखे हैं, बट ये ना बहुत ज़्यादा टाइम लगाएंगे उस तक पहुंचाने में, इसलिए मैंने सीधा इन हॉपर्स से ही निकाल लेता हूँ। अभी फिलहाल पीछे वाले हॉपर से मैंने निकाला था। वैसे भाई सच्ची में बहुत ज़्यादा तगड़ा फार्म बना देता भाई ये वाला, मतलब कि अंधा स्टोन है भाई इसके अंदर, एकदम अंधा स्टोन। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ से भी मैंने काफी सारा क्राफ्ट कर लिया है। जल्दी से गाइस हम लोग इसको भी कन्वर्ट करते हैं और अभी जल्दी से एक और शलकर बॉक्स बनाकर लाते हैं जिसके अंदर हमें वो आइटम रखना है जो कि यूज होने वाला है। तो अभी फिलहाल यहाँ पर तो भैया ये पूरा का पूरा भर गया, अभी फटाफट से चलते हैं उसको लेने के लिए। और एक तो भाई साहब ये जो बाहर की तरफ में मॉब्स है ना, इसको मैंने मार मार के एक्सपी बहुत बढ़ा ली, बट अभी इस तरीके से एक्सपी बढ़ानी है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागता भागता सीधा अपने कासल में पहुंच चुका हूँ। अभी जल्दी से गाइस हम लोग अंदर चलते हैं। मेरे पीछे स्पाइडर पड़ चुकी है और मेरे पास इतना ज्यादा फालतू टाइम नहीं है कि मैं इनसे बेमतलब में पंगे लूं। तो मेरे को जहां तक याद है मैंने यहीं कहीं पर शलकर शेल रखे तो थे, बट काम के टाइम पर वो मेरे को मिलने नहीं वाले। अच्छी बात है कि मेरे को पिस्टन बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे पास ऑलरेडी काफी सारे पड़े हुए हैं। ओके तो इसके अंदर भी शलकर शेल नहीं है यार, मैंने रखे थे मेरे को। ओके तो ये देखो यहाँ पर पड़े शलकर शेल, यार ये तीन है अपना, मतलब कि एक ही बन पाएगा शलकर बॉक्स। चलो कोई नहीं, एक एंडर चेस्ट यूज कर लेंगे, वो भी काम आते हो। वैसे काफी सारी ना मेरे को स्नो की भी जरूरत है, तो भी मेरे को पीछे वाले पहाड़ पर उसे लेने के लिए जाना पड़ेगा। तो शलकर बॉक्स बनाने के लिए मुझे चेस्ट चाहिए होगी, तो यहाँ से मैं एक चेस्ट ले लेता हूँ और फटाफट से गाइस हम लोग डाल देते हैं इसको क्राफ्टिंग टेबल में, एक ऊपर एक नीचे, एंड ये बन गया शलकर बॉक्स। भाई सबसे सिंपल रेसिपी है इसकी। अभी शलकर बॉक्स के अंदर ये जितना भी स्टोन है ना सारा का सारा, मतलब स्टोन ब्रिक्स, ये सारे मैं इसमें भर देता हूँ और मेरे हिसाब से भाई इतने बहुत रहेंगे। अभी फटाफट से ना गाइस, ओ ओ एक सेकंड, इसको तो निकाल दो। हाँ तो अभी तीन बॉक्स अपने वो भर चुके हैं, एक बॉक्स ये वाला हो चुका है, इसको भी पूरा भर लूंगा। इसके अंदर ना थोड़ी बहुत गाइस डर्ट डाल लेते हैं, मेरे पास डर्ट भी काफी सारी, यार देखो इतना सारा आइटम पड़ा हुआ है बट मिलता नहीं है, तो हाँ इतनी डर्ट बहुत रहेगी। और अभी गाइस मेरे को ग्लास भी बनाने हैं, तो सैंड इकट्ठी करने जाना पड़ेगा। जब तक के लिए गाइस मैं एक काम करता हूँ, सो जाता हूँ। और यार आसपास मॉन्स्टर है, ओ तेरी भैंस की टांग, ये अरे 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 इसको पकड़ना पड़ेगा गाइस, ये बहुत काम आ जाएगा। इसको कन्वर्ट करेंगे ना, ये लाइब्रेरियन है शायद, नहीं नहीं आर्मरर लग रहा है, हाँ ये आर्मरर है, पता नहीं शायद से इसको ज़ॉम्बी बना दे। गेट खुला रह गया होगा, अभी मैं अंदर गया था ना यार, मैंने गड़बड़ कर दी वहां पर। एक सेकंड रुक जाओ, तेरी ऐसे तैसे कहाँ चलेगा तू, इधर आ जा, इधर आ चूरन आदमी। एक आध अगर मेरे को बोट मिल जाएगी ना तो मैं इसको बोट के अंदर डाल दूंगा। तो ओके गाइस यहाँ पर काफी सारे प्लैंक्स पड़े हुए हैं, जल्दी से ना मैं एक बोट बना लेता हूँ, इसको बोट के अंदर बिठा देते हैं। बाद में ना गाइस जब टाइम रहेगा इसको हम लोग ना कन्वर्ट करेंगे। वैसे जहां तक मेरे को लग रहा है ना ये डीस्पॉन हो जाएगा तब तक, तो इधर आ चूरन आदमी, इसके अंदर बैठ बैठ जा बैठ जा बैठ, बस कोई दिक्कत की बात नहीं। मुझे नहीं पता इसको कहाँ पर रखना चाहिए, बट यहीं छोड़ देते हैं, मेरे हिसाब से डीस्पॉन नहीं होना चाहिए क्योंकि आज मैं कहीं ज़्यादा दूर नहीं जाने वाला। और भाई साहब दिन भी हो गया, एक सेकंड, अच्छा मैं पूरी रात काम ही करता रह गया, मेरे को पता ही नहीं चला, वाओ। हाँ तो गाइस अभी फिलहाल वो सब छोड़ो, अब मेरे को ना काफ़ी सारे ग्लास बनाने पड़ेंगे और ग्लास बनाने के लिए मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारा डर्ट आप लोग को याद होगा एक बार पहले इकट्ठा करा था, तो मेरे हिसाब से वो भी थोड़ा बहुत कम पड़ने वाला है। हाँ तो भाई ये बहुत कम डर्ट है, मुझे समथिंग मतलब ढाई हज़ार ग्लासेस बनाने हैं, तो ढाई हज़ार ग्लासेस। और मैं ग्लास की रेसिपी क्या होती थी भाई, एक सेकंड, अच्छा इसे फर्नेस में डालना होता था, हाँ वही मैं कंफ्यूज हो गया था। तो अभी इसको हटाकर हम लोग इसको फर्नेस में डालते हैं। और मेरे पास भाई कोल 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 रखा तो, तो यार मैंने काफ़ी सारा, बट ये रहा, ये देखो। तो चलो इसको इसके अंदर डालते हैं, देखते हैं कितना टाइम, मेरे को भी कोल भी लेकर आना पड़ेगा ढेर सारा। वैसे लाने की जरूरत नहीं है, ऊपर वाली चेस्ट में ढेर सारा पड़ा हुआ था। इसको भी हम लोग यहाँ पर डालते हैं, इस वाले उत्तरी एक सेकेंड, इसको यहाँ डाल देते हैं, देन इसको यहाँ पे पंद्रह, इसको भी डालो, पंद्रह पंद्रह से तो काम हो जाएगा। भाई साहब पूरी की पूरी स्केलेटन की सेना आ रही है मेरे को मारने के लिए। तुम्हारी ऐसी की तैसी, कासल भी मेरा और बदमाश तुम बनोगे। इधर आओ तुम, भाग यहाँ से भाग। भाई दिमाग खराब कर रखा है। वो देखो क्रीपर कहाँ से आ रहा है, ऐसे की तैसी। तो गाइस यार देखो अपना जो कासल है ना वो एक भूत बंगले में कन्वर्ट होता जा रहा है। भाई दिन के टाइम पर भी यहाँ पर इतनी ज्यादा मॉब्स स्पॉन होते हैं, मैं क्या बताऊं। रात की तो खैर बात ही दूर है, इतनी ज्यादा टॉर्चेस लगा रखे हैं फिर भी मॉब्स स्पॉन हो रहे हैं। मैं खड़ा होकर यहाँ पर चेस्ट में सामान देख रहा हूँ भाई, सामने से तीर पड़ रहे हैं अंधे। और ये, ये देखो भाई साहब ये क्या हो रखा है, मेरे को ये कोई बताएगा मतलब है क्या चीज भाई ये? इधर क्रीपर स्पॉन हो रखा है। मैं भागता हुआ इधर भाग रहा था, मैंने कहा क्रीपर अभी ब्लास्ट हो जाएगा सब टूट जाएगा। और इसको देखो, इसकी ऐसी की तैसी समझ नहीं आ रही है। नहीं रुक जाओ बेटा, कस के पड़े, भाग ओ भाग तेरी ऐसी की तैसी। भाई ये ऊपर से भी ओपन कर रखा है इतनी ज़्यादा, मैंने सी लैंटर्न भी यहाँ पर लगा दी कि ग्लो हो जाए। लेकिन भाई मैं क्या बताऊँ, वैसे क्रीपर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसको नहीं मारूंगा, चुपचाप से अपना आकर बैठ गए इसके क्लोज। ओ ओ भाई भाई फूटो मत उसकी भैंस की, मेरे को लग रहा था नहीं फूटेगा और ये फूट गया। ओ ओ सिल्वर फिश है क्या यहाँ? वो मारा कोई, हेल्थ कैसे गई मेरी? यहाँ सिल्वर फिश है शायद। अच्छा ये मार रहा, अबे भाई तेरी भैंस निकल यहाँ से, कोई कुछ नहीं करना मेरे को, भाग यहाँ से, नहीं करना कन्वर्ट, नहीं चाहिए सस्ते रेट में। भाई साहब मैं कहूँ मार क्यों रहा है, सिल्वर फिश कहाँ से आ गई यहाँ पर? तो मैंने वाले लगाया भी नहीं थे चीजल वाले, बट भाई इसने पूरी शेप खराब कर दी, इतना सोच समझ के मैंने इसे बनाया था। भाई सब रुला देते हैं यार एक कसम से। मैं मैं बाद में बनाऊंगा इसको, ऐसे ही रहने दो भाई, मेरे पे अभी टाइम नहीं है। इतना तगड़ा गोल्ड फार्म बनाना है उसमें भी बहुत टाइम फूकने वाला है। अभी ग्लास लेने जा रहा हूँ भाई, मेरे को रुकना ही नहीं है कासल में, मैं जा रहा हूँ यहाँ पर। भाई मेरे को नहीं पता कौन सी टॉर्च लगेगी, कौन सी कंपनी की टॉर्च लगानी पड़ेगी। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागता भागता अपने कासल से काफी ज्यादा दूर आ चुका हूँ। और यार ये वाला जो विलेज है ना मेरे कासल के सच्ची में बहुत ज्यादा पास है। मैं कभी ना लेफ्ट साइड में आता ही नहीं था यार अपने कासल के, और सच्ची में मैं इस विलेज में या तो काफी टाइम बाद आ रहा हूँ। मैं यहाँ पर शायद से एक बारी पहले आया हुआ हूँ, बट यार जो भी है मतलब ये पूरा का पूरा विलेज में लग रहा है सारे के सारे जो ज़ॉम्बीज हैं, मतलब जो विलेजर्स हैं उनको ज़ॉम्बीज ने मार दिया है। पूरा का पूरा विलेजर एकदम खत्म हालत में है, ये देख रहे हो हर जगह बस स्पाइडर के जाले लगे हुए हैं। तो वैसे मैं यहाँ पर क्या करने आया हूँ मैं आपको बता दूँ, मुझे ना गाइस अभी काफ़ी सारी सैंड इकट्ठी करनी है और मेन मेरे को इकट्ठे करने हैं थोड़े बहुत वुड प्लैंक्स, क्योंकि भी मेरे को ना चालीस वाली चेस्ट बनानी है, कुछ होपर्स बनाने हैं, माइन कार्ट बनानी है, माइन कार्ट रेल बनानी है, मतलब छोटी मोटी चीज़ें हैं वो सारी मेरे को बनानी है। तो इनका विलेज ही तोड़ दे, नहीं यार विलेज इतनी मुश्किल से मतलब इतनी आसानी से मिलते ही नहीं है, और ये तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा विलेज है, क्या पता है इन फ्यूचर ये हमारे काम आ जाए, इसलिए मैं इसको बिल्कुल नहीं छेड़ने वाला। जो ये अगल बगल के ट्री है ना इसको तोड़ते हैं। और वैसे मैं बता दूं मेरे को ट्रैप डोर भी बनाने और ग्रिंड स्टोन भी बनाना पड़ेगा काफ़ी सारा। तो नीचे कॉल है थोड़ा बहुत वो ले लेता हूँ। उसके बाद गाइस सारा सैंड इकट्ठा करते हैं, और मेरे को ज़्यादा सामान नहीं चाहिए, बस होपर्स के लिए वुड चाहिए, ट्रैप डोर के लिए चाहिए वुड, और बस ये थोड़ा बहुत कोल चाहिए सैंड को मतलब पूरा का पूरा ग्लास में कन्वर्ट करने के लिए। बट हाँ सैंड मेरे को बहुत ज़्यादा कलेक्ट करनी पड़ेगी, इसलिए सबसे पहले सैंड कलेक्ट करते हैं। हाँ तो गाइज यहाँ पर काफ़ी सारी सैंड मेरे को मिल गई है, जल्दी से हम लोग यहाँ से सारी की सारी कलेक्ट कर लेते हैं। अभी वैसे देखो सीधी सी बात यह है कि जितनी सैंड होगी उतनी ज़्यादा ग्लासेस बनेंगे, और सैंड एक ऐसी चीज़ है ना जो कि भाई मेरे सबसे ज़्यादा काम आती है शायद से। ओके तो गाइज यहाँ पर भी मेरे को काफ़ी सारा सैंड मिल चुका है। आज तो भाई पूरा का पूरा जंगल चीर डालूंगा, जितना सैंड है सारा लेकर जाऊंगा। वैसे जो सैंड पानी के अंदर होता है ना भाई उसको तोड़ने में दिमाग खराब होता है, टाइम लगता है यार उसको तोड़ने में।
अगर बाहर से तोड़ो तो ठीक है, बट उसके पास यार स्पॉन्ज लेकर आनी चाहिए थी मेरे को, बट उसको भी तो यार बार बार ही हमें फिर ड्राई करना पड़ता है फर्नेस में डाल के, वो भी बेकार ही है एक टाइप से। मतलब बहुत ज़्यादा कहीं पर ज़रूरत हो तो ठीक है। सैंड तो एक ऐसी चीज़ है, अगर डेजर्ट मिल जाता ना, डेजर्ट यार मेरे कासल के पास में है, इलाइट्रा लेकर नहीं आया वरना इलाइट्रा से उड़कर चले, इलाइट्रा लाया हूँ मैं, रॉकेट नहीं लाया। रॉकेट लाता ना तो मैं फटाफट से उड़ के चला जाता, और वहाँ तो भाई बहुत जल्दी कलेक्ट हो जाता है यार सैंड। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागता भागता घुमा फिरा के अपने कासल के पीछे वाली साइड पर ही आ चुका हूँ। और यार सच्ची में अपना जो कासल है ना भाई वो पीछे से देखने में मेरे को तो काफी ज्यादा ही बढ़िया लग रहा है। और ये जो टाउन हॉल बनाया ना भाई सही में ये भी काफी ज्यादा अमेजिंग है। नीचे देख रहे हो भाई इतने ज्यादा मॉब्स स्पॉन हो रहे हैं, तेरी भैंस की, मैं नीचे दिखा रहा हूँ मेरे बगल में आके क्रीपर खड़ा हो गया। मेरे को आवाज तो आई थी बट मेरे को लग नहीं रहा था ये क्रीपर है, मेरे को लग रहा था कोई ज़ॉम्बी आ रहा है, और क्रीपर थोड़ी पास आके रुक गया और भाई ब्लास्ट ही हो गया। फिलहाल मैंने अभी ना यहाँ पर काफी सारा सैंड इकट्ठा कर लिया है, और भाई सब ऊपर ये गाँव भी है। और अभी ना गाइस मेरे को काफी सारा ना स्नो चाहिए, मतलब कि स्नो की भी थोड़ी बहुत जरूरत है। तो इस तरफ में बहुत सारा स्नो है, इन सभी स्नो को कलेक्ट करके स्नो ब्लॉक बनाएंगे और उसके बाद हम लोग इसे नॉर्मल स्नो उसे क्या कहते हैं, स्लैब तो नहीं कहते उसे, कुछ मतलब ऐसे फ्लैट सी जो स्नो होती है उसमें कन्वर्ट कर लेंगे स्नो ब्लॉक बना के। तो जैसे नॉर्मली स्लैब्स बनते हैं ना, कुछ उस टाइप से होने वाला है। और अभी फिलहाल ये भाई साहब तुम्हारी ऐसी की तैसी स्केलेटन्स मुंह तोड़ डालूंगा। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल जितना स्नो है मैं सारा का सारा कलेक्ट करने वाला हूँ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर से मैंने काफी सारा स्नो इकट्ठा कर लिया। और गाइस सैंड ढूंढ नहीं सकता मैं यहाँ पर क्योंकि इधर काफी ज्यादा मॉब्स आ गए हैं। एक काम करता हूँ जल्दी से ना वापस अपने कासल में चलता हूँ। थोड़ा बहुत सामान अपने इकट्ठा हो चुका है, ट्रैप डोर चेस्ट वगैरह तो बन जाएगी। और अभी साथ में मेरे को हॉपर्स बनाने, हॉपर्स भी बन जाएंगे, मेरे पास आयरन ऑलरेडी है, चेस्ट उसमें बस लगानी है, वो ईजिली हो जाएगा। अभी फिलहाल इसको मारते हैं फटाफट से अपने कासल से रॉकेट उठाते हैं। बट पहले मैं एक बार सो जाऊंगा क्योंकि अभी ना गाइस मेरे को दिन करना पड़ेगा, वरना भाई ये मॉब्स मेरा, ओ भाई भाई एक सेकंड, सामने की तरफ में खड़ा हुआ है, बजा देगा मेरे। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं सीधा अपने कासल में पहुंच चुका हूँ। जल्दी से हम लोग ना सारा का सारा सामान यहाँ पर इकट्ठा करते हैं जो जो हमें चाहिए था। ओके तो शलकर बॉक्स अपने वहाँ सारे के सारे वहां पर है। ये वाला शलकर बॉक्स यहाँ पर डालते हैं, इसके अंदर भी मैंने थोड़ा बहुत सामान इकट्ठा कर दिया था। नीचे अपना काम का सामान रहेगा और साथ ही ये जो एंटर चेस्ट है ना इसको भी मैं खाली करने वाला हूँ। फिलहाल सबसे पहले हम लोग ना इनसे स्नो ब्लॉक बना लेता हूँ जो मेरे को बनाने थे। तो इसको यहाँ रखना है, इसको यहाँ रखना है, ये बन गया अपने स्नो ब्लॉक। इन स्नो ब्लॉक्स को ना गाइस मुझे यहाँ पर तीन पार्ट में ऐसे रखना है और इसको कहते हैं स्नो, इसे नॉर्मल स्नो कहते हैं, ठीक है। तो ये मेरे को ना टोटल 60 स्नो बनानी है। अभी फिलहाल 48 बन गया, थोड़ी सी मैं बाद में बना लूंगा। अभी फिलहाल के लिए इसको हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। ट्रैपडोर वगैरह जो जो हमें चीज़ें चाहिए वो सारी की सारी बनाते हैं। फिर अपने ग्लास भी यहाँ पर ऑलमोस्ट काफ़ी सारे बन चुके होंगे, तो इन सबको भी कलेक्ट करके मैं स्टोर कराना स्टार्ट कर देता हूँ। तो इसको हम लोग डालने वाले हैं एंडर चेस्ट में। उसके लिए पहले एंडर चेस्ट मेरे को खाली करनी है और इसका जितना भी सामान है वो मैं अपनी आर्मर वाली चेस्ट के अंदर स्टोर करवा देता हूँ फिलहाल के लिए। तो ये मैंने यहाँ पर रखवा दी। अभी एंडर चेस्ट में एक चीज़ हो रहा है ना, पिकेक्स है, तो इस पिकेक्स को भी इसके अंदर रखवाते हैं। देन अभी जो सारा सामान है ना गाइज, मतलब कि जितना भी ग्लास वाला आइटम है तो वो सारा का सारा मैं एंडर चेस्ट में रखवाने वाला हूँ, ठीक है, ताकि जो एंडर चेस्ट है इसके अंदर वैसे 2000 आ जाएंगे जहां तक मेरे को लग रहा है। अगर हम लोग 27 को 64 से मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, एक मिनट, नहीं भाई 2000 नहीं हो पाएंगे, 1700 समथिंग कुछ हो रहे हैं। तो चलो कोई नहीं, थोड़ा बहुत अपने साथ भी कैरी कर लेंगे, हमारे पास भी तो इतनी सारी जगह रहेगी ही रहेगी। तो फिलहाल यहाँ से मैंने कलेक्ट कर लिया, इसके अंदर थोड़ा सा और डालते हैं ताकि ये भी कन्वर्टिंग पे स्टार्ट हो जाए। ओके तो इसके अंदर भी मैं डालना पड़ेगा, वैसे कोल ज़्यादा वेस्ट नहीं होता ग्लास कन्वर्ट करने में ना। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने वो सारा का सारा सामान इकट्ठा कर लिया है जो कि मुझे उस गोल्ड प्लस XP फार्म को बनाने के लिए चाहिए। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो मेरे पास काफी सारा आयरन है। तो बेसिकली मुझे ना काफी सारी माइन कार्ट बनानी है, मतलब 96 माइन कार्ट बनानी है। और आप लोग को पता होगा कि माइन कार्ट को ना हम लोग जैसे पिस्टन मैंने 3 रख दिए एक ही स्लॉट पे। तो चलो गाइस फाइनली पूरी की पूरी रात लगाकर मैंने वो सारा का सारा सामान इकट्ठा कर लिया है जो कि मुझे उस बड़े से ultra giant gold plus XP farm को बनाने के लिए चाहिए था। तो मैं आपको दिखाता हूँ आखिरकार मैंने क्या क्या इकट्ठा करा है। तो ये वाला जो अपना शलकर बॉक्स है इसके अंदर आपको पता है काफी सारे स्टोन है, और ये जो तीनों शलकर बॉक्स है इन तीनों के अंदर स्टोन ब्रिक्स के अलावा कुछ भी नहीं है, यानी कि 27 स्टोन ब्रिक्स के स्टैक्स भरे पड़े हैं एक शलकर बॉक्स में। बाकी तीनों में कितने हो गए आप लोग टोटल अंदाजा लगा सकते हो। तो मैं वैसे आपको बता दूं ये सारे ना कुल मिला के कुछ 5000 से ऊपर होने चाहिए, कम पड़ेंगे तो हम लोग दोबारा आके ले जाएंगे। बाकी इसके अंदर जो मैंने बाद में इकट्ठा करा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर ट्रैप डोर है, ये कुछ 190 समथिंग है, एंड ग्रीन स्टोन है 58, 20 हॉपर्स है एंड 60 स्नो है, आ, मतलब ये नॉर्मल स्नो है जो ब्लॉक्स हमने कन्वर्ट करी थी स्लैब वाले तरीके से। एंड स्टोन ब्रिक्स स्टेयर है 12, और कुछ कुछ चीज़ें ना मैंने थोड़ी बहुत ज़्यादा भी ले लिया और कुछ कुछ एग्जैक्ट ले लिया है, कुछ भी मैंने कम नहीं लिया है, थोड़ा बहुत ज़्यादा ही ले लिया। और कुछ लैडर्स हैं यहाँ पर, और बाकी यहाँ पर नीचे काफ़ी सारी माइन कार्ट विद हॉपर है, और साथ में पिस्टन वैसे मैंने ले लिया, एक की जरूरत है मैंने तीन तीन ले लिए। और यहाँ पर एक नॉर्मल से 4 स्लैब है, 4 कारपेट है, 4 नेम टैग है जिसमें मेरे को नाम डालना है, अभी मैं भूल जाता, बस हाँ इतना काम का है। बाकी लीवर पिस्टन को यूज़ करने के लिए। और ये जो आप आयरन देख पा रहे हो ना, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि गाइस मेरे को ना 96 माइन कार्ट बनानी है। अब आपको पता होगा माइन कार्ट जो होती है, जैसे ये आप देख पा रहे हो, इसको ना चारों को मेरे को अलग अलग रखना पड़ा है। तो अगर मैं 96 माइन कार्ट अलग अलग रखूंगा ना तो मेरी पूरी की पूरी इन्वेंटोरी इसी चीज से भर जाएगी। इसीलिए गाइज मैं ना यहाँ से क्राफ्टिंग टेबल अपने साथ लेकर जाऊंगा, वहां पर जाकर हम लोग इसे कन्वर्ट करके माइन कार्ट बना लेंगे जब उसकी जरूरत पड़ेगी। फिलहाल ये जो आप देख पा रहे हो उसके अंदर मैंने ग्लास भर लिया है, और मुझे पता है ग्लास कम है, मुझे दोबारा से लेने आना पड़ेगा। फिलहाल इसके अंदर अभी काफी सारे कन्वर्ट होने के लिए मैंने लगा रखे हैं, ये अपना कन्वर्ट होते रहेंगे। और जो बाकी सामान था वो मैंने इधर उधर कर दिया है। फिलहाल जल्दी से हम लोग यहाँ पर ये रही मेरी सिल्क टच वाली पिकैक्स। आ यार मैं इसके अंदर मेंडिंग लगा दूंगा, मैं अपना एक्सपी वेस्ट नहीं करना चाहता। वैसे एक्सपी फार्म तो बनने ही वाला है। तो सबसे पहले ना हम लोग अपनी सिल्क टच वाली पिकैक्स से इस एंडर चेस्ट को तोड़ते हैं, वरना ये डिस्ट्रॉय हो जाएगी। एकदम आराम आराम से इसे तोड़ना है। 3 2 1 लेट्स गो। तो ये टूट गई है। ओ भाई साहब जगह ही नहीं बची है कलेक्ट करने के लिए। एक मिनट यार, मैं ये पोटैटो फेंक देता हूँ, किसी काम के नहीं है। और अभी फटाफट से नेम टैग पर ना बस मेरे को नेम डालना है, क्योंकि वहां पर ना हमें 4 पिगलिन चाहिए होंगे जो कि डीस्पॉन ना हो। किसी को नाम दे देते हैं तो वो चीज़ डीस्पॉन नहीं होती। तो इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ और भाई ये पोटैटो फिर से कलेक्ट हो गए। तो हम लोग नाम डाल देते हैं इसका, वैसे कोई इतना पर्सनल नहीं है तो पी वन नाम डाल देता हूँ, मतलब पिगलिन 1। और बाहर बारिश भी होने लगी है।
तो मेरी एन मतलब सीधी सी बात है, मेरी थोड़ी बहुत एक्सपी इसमें कम होने वाली है। कोई दिक्कत की बात नहीं, इतना दर्द हम लोग सह लेंगे। भाई साहब इन्वेंटोरी में बिल्कुल जगह ही नहीं हो रही है। काम करता हूँ, जो अपने ब्लॉक है ना, इसको मैं ब्लॉक ऑफ आयरन में कन्वर्ट कर लेता हूँ, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभी ये बन जाएंगे थर्टी टू ब्लॉक ऑफ आयरन बन गए। थोड़ी बहुत जगह हो गई है, थोड़ी सी और जगह बना लेते हैं, बेटर रहेगा, ठीक है। मतलब यार सामान रखने की जगह नहीं हो रही तो फिर फायदा क्या है। हाँ तो चलो गाइस, अभी फिलहाल जितने भी आयरन गट ने जगह घेर रखी थी उन सभी को मैंने ब्लॉक ऑफ आयरन बना दिया ताकि अपनी इन्वेंटरी में थोड़ी सी जगह हो जाए। इसको यहाँ पर रखते हैं। अब मेरे को नाम देना है पी थ्री। वही मैं बोलूँ भाई क्या ही कर लूंगा, इतनी ज़्यादा शलकर बॉक्स बना लिया, सब कुछ ही होता जा रहा है, बट जगह होने का नाम ही नहीं ले रही है। Let's go P four. अभी यहाँ पर चार अपने नेम टैग हो चुके हैं, चार की जगह इन्हें भी चाहिए क्योंकि सबके नाम अलग अलग हैं। फ्लिंट एंड स्टील इसलिए ले जा रहा हूँ क्योंकि ओ फ्लिंट एंड स्टील के साथ ऑब्सीडियन भी तो चाहिए होंगे। तो यहाँ पर मैं नौ वैसे ले लेता हूँ, सारे लेता हूँ, कमी कमी नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। तो अभी सब कुछ हो चुका है, इसको भी कलेक्ट करते हैं। एंड अपने पास इस टाइम पर भाई साहब चार शलकर बॉक्स हैं, एक एंडर चेस्ट है। ये देख रहे हो कितना सारा आइटम मैं अपने साथ ले जा रहा हूँ। लेट्स गो गाइस, फिलहाल हम लोग जल्दी से निकलते हैं सीधा नेदर पोर्टल के लिए। और कुछ लैडर्स मैंने एक्स्ट्रा ले रखे हैं और मेरे को अभी एक चीज़ और लेनी है, लेनी भी है और उससे बनानी भी है। मतलब कि मेरे को इस टाइम पर गाइस फोल्डिंग बनानी है। आप लोग को पता होगा कभी भी हम फार्म वार्म बनाते हैं ना तो ऊपर नीचे बहुत चढ़ना होता है, तो इसलिए फोल्डिंग की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर बाहर फैंटम आ चुके हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था मैं पूरी रात भर लगकर यहाँ पर सारा का सारा, ओ भाई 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 रुक जाओ, मतलब सारा का सारा सामान इकट्ठा मैंने करा था। फिलहाल जल्दी से हम लोग यहाँ पर सारी फोल्डिंग इकट्ठी, मतलब कि बैम्बू इकट्ठी करते हैं, इससे हम लोग फोल्डिंग बनाएंगे। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ से मैंने काफ़ी सारे बैम्बूस कलेक्ट कर लिया, मतलब ज़्यादा नहीं करे, बस एक मतलब कि स्टैक कलेक्ट करा है। फैंटम की ओके ओके वो आ रहा है, वही मैं कहूँ आवाज़ तो आ रही है बट दिख नहीं रहे। और यार अब तो ये मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाते, इतनी ज़्यादा खतरनाक वो है। मेरे पास आने से पहले बेचारों को मैं मार डालता हूँ और बेचारा क्रीपर कुछ पता भी नहीं चलता यार इसको। चलो कोई नहीं, अभी फिलहाल यहाँ पर इन सबको कूटा है। फटाफट से गाइस हम लोग अंदर चलते हैं। और जो एक चीज़ हमें मैं फोल्डिंग बनानी थी यार, मैं फोल्डिंग की ना रेसिपी भी भूल गया हूँ। ओह अच्छा, इसके लिए स्ट्रिंग भी चाहिए। वैसे टेंशन लेने वाली बात नहीं है, स्ट्रिंग मेरे पास हमेशा ढेर सारा पड़ा रहता है और आज भी पड़ा हुआ है, बट जगह नहीं है। चलो कोई नहीं, इसको थोड़ी देर के लिए बाहर फेंकते हैं एंड स्ट्रिंग से बनाते हैं जल्दी से हम लोग फोल्डिंग्स। तो गाइस 42 फोल्डिंग्स तो मैंने बना लिया अभी फिलहाल यहाँ से मैंने थोड़ी सी ऊपर से और स्ट्रिंग ले लिया है, इससे हम लोग और फोल्डिंग्स बनाते हैं। लेट्स गो, ये मैंने करा यहाँ पे, इसको यहाँ रखा। लेट्स गो गाइस, अभी फिलहाल यहाँ पर काफी ज्यादा हमारे पास 60 फोल्डिंग्स हो चुके हैं और मेरे को इससे ज्यादा नहीं चाहिए। अभी फिलहाल बस मैं लेटर्स यहाँ से कलेक्ट करता हूँ और गाइस फटाफट से गाइस हम लोग यहाँ से निकलते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल सब कुछ हो गया, जल्दी से हम लोग निकल लेते हैं सीधा नेदर के लिए। और यार मुझे ना काफी ज्यादा बेकार लगता है कि जब भी हमें नेदर पोर्टल पर जाना होता है तो मुझे अपनी कासल से बाहर निकलना पड़ता है। मैं सोच रहा हूँ कि एक स्टेयर ना हम लोग कासल के अंदर से ही बना ले। प्लान है, देखते हैं कैसे बनेगी, कब बनेगी। मतलब मैं जो भी चीज़ बनाता हूँ ना भाई, फिर उसे एकदम लेजेंडरी लेवल पर ही बनाता हूँ, थोड़ा सा बड़ा, क्योंकि कासल भी काफी ज्यादा मस्त हो चुका है। तो धीरे धीरे भी अंदर का काम भी बढ़िया होते जा रहा है। फिलहाल हम लोग ये जो गोल्ड वाली चीज मैं बनाने जा रहा हूँ ना, जो जो बंदे सही गेस करेंगे उनके तो मजे हैं, मतलब उन्हें पता चल जाएगा। बाकी हाँ एक दो दिन बाद सबको ही पता चल जाने वाला है कि मैं क्या बनाना चाहता हूँ उससे। और गाइज अभी फिलहाल सीन ये हो चुका है कि आप लोग को याद होगा लास्ट टाइम अपना जो पोर्टल है वो पुराने वाला पोर्टल ना शायद से टूट गया है। बहुत से लोग मेरे को बोल रहे थे कि आपने अपनी गेम को वापस से विंडोज़ एडिशन में क्यों कर लिया, तो भाई वो सीन नहीं है, मेरे को समझ नहीं आया ऐसा क्यों हुआ है भाई। बस मैंने अपना कंप्यूटर रीसेट करा था और मैंने अपना वर्ल्ड दोबारा डाला है और minecraft मतलब मैंने री इंस्टॉल करी है, कहने का मतलब। और ये पता नहीं ऐसा ड्रामा क्यों हो गया। फिलहाल जल्दी से गाइस हम लोग यहाँ से ऊपर चलते हैं। खैर लावा से उतनी डरने की बात नहीं है भाई। नेदर आर्मर किस लिए बनाया है मैंने, कोई डरने की बात है ही नहीं, मतलब हल्की फुल्की हेल्थ जाएगी तब तक मैं बच जाऊंगा। बाय the way यार जो भी हो, ज़्यादा चोड़ में आकर ना स्ट्रेट डिगिंग नहीं करनी चाहिए, थोड़ा सा राइट की तरफ मैं डिग करता हूँ ताकि अगर लावा है तो मैं फटाफट से मुड़ जाऊँ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं डिगिंग करते करते सीधा बेडरॉक तक पहुंच भी गया हूँ। अब बस मेरे को ना यहाँ पर वो वाला बेडरॉक ढूंढना है जो कि एकदम टॉप हाइट पर है, जैसे कि ये देखो इससे ऊपर है, हाँ तो शायद से वो यही वाला होगा। एक बार ही बस मैं चेक कर लेता हूँ, यहाँ पर जितने भी आसपास के बेडरॉक्स है ना इन सभी को मैं तोड़ता हूँ, अपने आप ही पता चल जाएगा सबसे ज़्यादा। वैसे मैक्स हाइट कितनी होती है यार मैंने नोटिस नहीं करती, आई थिंक 125 होती है, तो एक बारी मैं चेक करता हूँ। हाँ यार ये सबसे ऊंचा ही होगा, मेरे को लग नहीं रहा कि इससे भी ऊंचा कोई होगा। यहाँ पर ना गाइस अब बस ये जो मैं तीन लेडर्स लेकर आया था ना, एक्स्ट्रा लेडर तो मैंने उसके अंदर रखी हुई है अपना जो बॉक्स है। फिलहाल ये जो तीन लेडर्स हैं इसको मेरे को यहाँ लगाना है, एक यहाँ पे लगानी है। जल्दी से गाइस हमें जंप मार के इसके, अबे तुम्हारी ऐसे कितने से क्या हो रहा है ये। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से मैं नीचे डर्ट प्लेस करता हूँ और लैडर के ऊपर क्लाइंब करता हूँ और एकदम कॉर्नर में इस एंडर पर्ल को डाल देता हूँ ताकि मैं नेदर रूफ पर जा पाऊँ और मैं जा नहीं पाया। हेलो ऐसा कैसे हो गया? ओके ओ भाई साहब मैं बेडरॉक के बीच में अटक के मेरी हेल्थ जा रही है। ओके तो भाई साहब मैं बहुत गंदी तरह इन बेडरॉक के बीच में अटक गया था, मैंने बस अपना माउस कस के हिलाया और मैं पता नहीं कैसे फाइनली बेडरॉक के रूफ पर आ चुका हूँ। और गाइज अपनी ना किस्मत थोड़ी सी खराब है क्योंकि नेदर में भी दो तीन बायोम होती है और ये वाली जो बायोम है ना इसके अंदर अपना फार्म अगर बन भी जाएगा तो वो काम नहीं करेगा, क्योंकि आप लोग को पता है ये वाली जो बायोम होती है उसके अंदर वो रेड वाले होते हैं ना, लावा में जो होते हैं वो स्पॉन होते हैं, बट हमें चाहिए पिगलिन्स, वो इस वाली बायोम में स्पॉन नहीं होते। तो पहले हमें वो जो रेड वाली minecraft नेदर वेस्ट बायोम होती है ना हमें उसको ढूंढना पड़ेगा। अब मुझे नहीं पता वो यहाँ पर कहाँ हो सकती है, इसलिए मैं मार्क लगा लेता हूँ कि आखिरकार मैं इधर से आया था। बाद में हम लोग एक बढ़िया सा ना माइन कार्ट से मतलब कि रेल रास्ता बना लेंगे ताकि हम लोग जल्दी से आ जा पाएँ। अभी फिलहाल मैं जाने वाला हूँ यहाँ से सीधा, एक बार हम लोग डायरेक्शन देख लेते हैं, हम लोग इस डायरेक्शन में जा रहा हूँ। तो हाँ गाइस मैं नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा हूँ सीधा। अभी कहीं ना कहीं तो हमें वो वाली बायोम मिल जाएगी। फिलहाल जल्दी से मैं अपना इलाइट्रा पहन लेता हूँ, रॉकेट का यूज कर हम लोग चलेंगे फटाफट से। ये मैं ऐसा यूज करता हूँ। ओके एक मिनट रुक जाओ बस। अभी यहाँ से सीधा चलते हैं। जैसे ही अपना आसमान लाल हो जाएगा ना तो समझ लो उसी बायोम में हमें अपना मतलब कि जो फार्म है गोल्ड एक्सपी फार्म उसको बनाना है। और अभी फिलहाल ये जो बायोम है नीली हो गई, तो इस साइड तो मैं नहीं जाने वाला। पहले हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं। मैंने कहा है ना यहाँ पर भी मतलब दो तीन बायोम होती है, एक ये वाले कलर की है, एक नीले वाले कलर की है। पहले मैं जा रहा था नॉर्थ में, अभी मैं जा रहा हूँ नॉर्थ के अपोजिट यानी साउथ में। ओके तो वो रहा अपना वाला मतलब कि जो हमने डर्ट रखी थी। अभी मैं ऐसे सीधा जाता हूँ साउथ में। अगर एक बार हमें वो रेड वाली बायोम मिल जाएगी ना फिर हम जो भी एकदम नियर है। ओके तो गाइस लो फाइनली हमें वाली बायोम मिल गई। इस बायोम का नाम होता है नेदर वेस्ट बायोम। तो चलो गाइस अभी फटाफट से हम लोग अपना फार्म बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले ना गाइस मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो तीनों चीजें हैं ना अपनी, जो भी मतलब मैं ये एंडर चेस्ट और इतने सारे शलकर बॉक्स लेकर आया हूँ, इनको यहाँ पर मैं प्लेस कर देता हूँ क्योंकि इसी के अंदर अपना सारा का सारा सामान है। और ये वाला जो बॉक्स है इसको भी हम लोग लेफ्ट साइड में रख देते हैं। तो गाइस सबसे पहले ना मुझे एकदम ऊपर जाने के लिए स्काफ फोल्डिंग चाहिए होगी, और यार मैं थोड़ी सी कम स्काफ फोल्डिंग लेकर आ गया हूँ। अभी ना मुझे वापस जाना पड़ेगा एक बार अपने कासल के लिए। तो एक काम करता हूँ, पोर्टल भी ना गाइस मैं पीछे यहीं पर बना लेता हूँ, क्योंकि अभी शायद से एक दो बारी मेरे को और भी आना जाना पड़ जाए, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हो सकता है मैं भूल गया हूँ लाना। ओके तो यहाँ पर एक और लगाते हैं, एक दो तीन, इसके ऊपर डर्ट, फिर इसके लेफ्ट साइड में एक ये दो, फिर सीधा नीचे की तरफ में भी एक दो। चलो गाइस पोर्टल अपना बन चुका है। जल्दी से अपना फ्लिंट एंड स्टील भी मैं लेकर आया था, पोर्टल बनाने का तो मेरा इरादा था। अभी फटाफट से गाइस चलते हैं अपने नॉर्मल वर्ल्ड में। मुझे नहीं पता ये वाला जो पोर्टल है कहाँ पर निकलने वाला है, उम्मीद है अपने कासल के कुछ पास वाले एरिया में ही निकलेगा। और ये मैं कहाँ आ गया भाई? ओके ओके ओके, मेरे को जगह तो पहचान में आ गई है कि हाँ ये कौन सी जगह है। बट यार सच्ची में ये जो जगह है ना मेरे कासल से काफ़ी ज़्यादा दूर है। अगर मैं इलाइट्रा से भी जाता हूँ ना तो मेरे काफ़ी सारे रॉकेट वेस्ट होने वाले हैं। और मेरे को तो ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार ये पोर्टल हवा में कैसे खुला है। ओ भाई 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 पीछे से फैंटम आ गया भाई, मैं वापस जा रहा हूँ, मेरे को यहाँ से नहीं जाना भाई, कुछ भी हो जा रहा है, मैं आया कहाँ से था, जाना कहाँ से पड़ रहा है। ओके अभी फिलहाल देखो मैं मेरे को नॉर्थ में वापस जाना है ना, रुक जाओ, जो वहाँ वो वाली जगह है ना वहीं पर हम लोग अपना पोर्टल बनाते हैं। तो ये रही नॉर्थ डायरेक्शन। अभी जल्दी से गाइस हम लोग ना इस डायरेक्शन में चलते हैं जहाँ से हम लोग आए थे, उधर ही मैं पोर्टल बनाऊंगा, वो शायद से मेरे कासल वाले पोर्टल से कनेक्ट हो जाएगा जहाँ तक मुझे लग रहा है, और ऐसा ही होता है। तो चलो यहाँ पर मैं एक और पोर्टल बना लेता हूँ। अच्छी बात है कि मैं ऑब्सीडियंस लेकर आया था। तो यहाँ पर एक ये लगाया, एक दो, दोबारा ये, ठीक है, एक, ओ, ओ, एक सेकेंड, दो तीन, सेम टू सेम उस साइड पर, एक दो तीन। अब इसके बाद मेरे को यहाँ रखना है ये, और एक दो। चलो गाइज ये वाला पोर्टल भी अपना रेडी हो चुका है। जल्दी से हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं और फटाफट से निकलते हैं अपने कासल पे। भाई मेरे को ना कुछ और बैम्बूज लाने हैं, मतलब कि स्काफ फोल्डिंग की कमी पड़ रही है। और लो गाइस ये वाला एकदम मस्त जगह पर आया भाई, वो पोर्टल तो अलग ही फिल्म था। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से चलकर हम लोग थोड़े बहुत और बैम्बूज तोड़ लेते हैं ताकि हम फटाफट से काफी सारी स्काफ फोल्डिंग बना पाए। और इस टाइम पर गाइस मेरी इन्वेंट्री इसी से भरने वाली है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं काफी सारी स्काफ फोल्डिंग कलेक्ट करके वापस से जाने वाला हूँ सीधा नेदर रूफ पर अपना गोल्ड फार्म बनाने के लिए। मुझे यार ये ना पहले ही लेकर आनी चाहिए थी। और अभी मैं शायद से इसी साइड पर गया था ना, नहीं नहीं मैं इस साइड पर नहीं गया था, मैं शायद नहीं नहीं यार पता नहीं यार मैं कहाँ से आया था कहाँ को जा रहा हूँ। बट हाँ ये वाली जगह तो नहीं थी जहाँ तक मुझे याद है। मैंने पता नहीं कहाँ से अपना ऊपर जाने का रास्ता बनाया था। हाँ यहाँ पर डर्ट है, यहीं से मैं ऊपर गया हूँ। अभी फटाफट से इसे खो देते हैं और चलते हैं ऊपर। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल वापस से मैं ऊपर आ गया हूँ। जल्दी से हम लोग चलते हैं फटाफट से नेदर की रूफ पे। और अभी फटाफट से गाइस यहाँ से मैं बाहर निकल चुका हूँ। मेरे को जाना है सीधा साउथ डायरेक्शन में, एंड ये रही साउथ डायरेक्शन। फटाफट से गाइस हम लोग अपना आ, मतलब इलाइट्रा यहाँ पर यूज करते हैं एंड सीधा चलते हैं उसी लोकेशन पर। अब बस वो हाँ तो ये वाला पोर्टल मेरे को मिल गया। तो यहीं पर मैंने अपना सारा का सारा सामान रखा था। अभी फटाफट से गाइस हम लोग अपना जो मतलब कि मेन गोल्ड फार्म है उसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सारा सामान यहीं पर रहने देते हैं क्योंकि अभी ना मेरे को काफी ज्यादा ऊंची हाइट पे ये स्काफोल्डिंग लगानी है। मींस अपना जो गोल्ड फार्म है ना वो इधर नहीं बनने वाला है। उसके लिए पहले हमें वाई एक्सिस की 230 सिक्स हाइट पर जाना पड़ेगा, इसीलिए मैं काफी सारी स्काफोल्डिंग कलेक्ट करके लाया हूँ। तो अभी जो अपनी हाइट है वो शायद से 128 चल रही है, ठीक है। तो अभी मेरे को यहाँ पर इतनी अगर मैं लगाऊंगा, ये टोटल 106 है, तो शायद से ये 234 समथिंग जाएगा। तो लगा देते हैं सारी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, तो ये सारी लगा दूँगा, उतनी ही जाएगी क्योंकि मैंने एक में 64 थी और दूसरे मेरे स्टैक मतलब स्लॉट में 42 थी। तो ये सारी की सारी पहले प्लेस करते हैं, फिर ऊपर जाकर देखते हैं कितनी हाइट हो गई। जब अपनी हाइट मतलब कि पूरी कंप्लीट हो जाएगी ना, उसके बाद ही हमें आगे का काम स्टार्ट करना है। फिलहाल इसको पहले पूरा लगा देते हैं। ओके, तो जहां तक मुझे लग रहा है अभी ये पूरी हो चुकी होगी, ऊपर चल के पता करते हैं। और ऊपर जाने के लिए सबसे पहले जिस चीज़ की जरूरत है वो है ग्लासेस। तो यहाँ पर मैं 64 ग्लास अपने साथ ले लेता हूँ एंड अब चलते हैं सीधा ऊपर और देखते हैं आखिरकार ये कितनी हाइट तक मैंने लगा दिया। Let's go. तो चलो गाइस, अभी ना फिलहाल शायद से मैं इसे स्काफोल्डिंग के रूफ पर पहुंचने वाला हूं। कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, एकदम लिफ्ट की तरह काम करती है। मतलब इतने सारे अलग अलग आइटम है अपनी minecraft में और हर आइटम की एक स्पेशल बात है। एक बार चेक करते हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं 234 पर। ओके, तो यानी कि हमें यहाँ पर एक स्काफोल्डिंग और लगानी पड़ेगी, उसके बाद हमें अपना फार्म बनाना स्टार्ट करना है। ओके, तो ये हो गया 235 एंड ये वाला ग्लास ब्लॉक हो गया है 236। एक बार चेक करते हैं वाई एक्सिस। ओके, तो 236 हो चुका है। अभी ना गाइस हमें यहाँ पर सेवन बाय सेवन का एक स्क्वायर प्लेटफॉर्म बनाना है। तो ये हो गया वन ब्लॉक, तो इसके चारों तरफ मेरे को थ्री थ्री ब्लॉक्स लगा देने। पहले वन टू थ्री, अब सेम टू सेम इस साइड पर भी, और बाद में इसको पूरा फिल कर देंगे। पहले हम लोग यहाँ पर ना एक प्लस का साइन बना लेते हैं, फिर उसके बाद ओ ओ एक सेकंड, ये थोड़ा गलत हो गया। वैसे मेरे पास सिल्क टच वाली पिकेक्स है जिससे कि मेरे ना ग्लासेस वेस्ट नहीं होंगे, इससे अगर तोड़ूंगा तो वापस कलेक्ट हो जाएंगे। और वैसे भी, भी मेरे को ग्लासेस बनाने के लिए ना दोबारा जाना पड़ेगा, या फिर हो सकता है कि मैं ज़्यादा बना के ले आऊँ, पता नहीं, ज़्यादा तो नहीं होंगे। अभी जल्दी से गाइस इसको पूरा भरते हैं, उसके बाद आगे क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मतलब कि इसको बनाने में ना एक बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। हम लोग जितने भी टाइप के फार्म बनाते हैं ना भाई, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। और ये वाला जो फार्म है ना भाई, इससे तो बहुत कुछ मेरे को नया सीखने को मिलने वाला है। शायद आप लोग को पहले पता हो, बट हाँ मेरे को तो भाई इसीलिए फार्म बनाने में ना बहुत ज़्यादा मजा आता है। तो चलो गाइस, अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने सेवन बाय सेवन का एक स्क्वायर प्लेटफॉर्म बना दिया है। अभी ना मेरे को एक बारी दोबारा से नीचे जाना पड़ेगा। वैसे अपने पास इलाइट्रा है, कोई दिक्कत होने नहीं वाली। इसको एकदम यूज़ करके बिल्कुल एकदम प्यारी सी सेफ लैंडिंग हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। और अभी मेरे को और भी काफ़ी सारा सामान ऊपर लेकर जाना है, जैसे कि अब मेरे को चाहिए होंगे हॉपर्स। हॉपर्स मैंने रखे थे किस वाली मैंने ना, ओके तो ये देखो इसके अंदर अपने सारे हॉपर्स हैं। इसको मैं रख लेता हूँ स्लैब्स की जगह, क्योंकि स्लैब्स का भी मेरे को यूज़ नहीं है, तो इसको यहाँ पर रख लेते हैं। और अभी ना गाइस एक काम करता हूँ, इन सबको मैं ऊपर ही ले चलूँ क्या यार, ज़्यादा बेटर रहेगा, वरना यार बार बार आना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जो सामान मेरे को चाहिए था वो मैंने कलेक्ट कर लिया और अभी फटाफट से मैं वापस से आ चुका हूँ सीधा यहाँ पर रूफ पे। अभी जल्दी से हम लोग यहाँ पर एक प्यारी सी सेफ लैंडिंग मारते हैं। और अभी मेरे को एकदम सेंटर ब्लॉक देखना है और यहाँ पर रखना है एक डर्ट, फिर से सेंटर ब्लॉक देख के एक डर्ट रखना है, सेम टू सेम ऐसे मेरे को चारों तरफ करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। अब इसके ऊपर गाइस मेरे को टोटल ना तीन डर्ट ब्लॉक और लगाने हैं कुछ इस तरीके से। अब एक ब्लॉक मेरे को यहाँ पर लगाना है क्योंकि अब मैं प्लेस करने वाला हूँ इसके ऊपर हॉपर, तो ये इस तरीके से मेरे को यहाँ पर हॉपर लगाना है और सेम टू सेम यही चीज़ मेरे को चारों साइड पर करनी है। एक रुक जाओ, इधर भी करते हैं, एक दो, वैसे मैं इस तरीके से भी लगा सकता था, बट एचपी भी तो बचा के रखनी है ना, इसलिए एक ब्लॉक इधर लगाएंगे हर बारी। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने चारों तरफ यहाँ पर हॉपर लगा दिया। अभी ये जो डर्ट लगाई है ना इसको भी मैं हटा के सारी की सारी कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि भाई ये डर्ट ना अपने बहुत ज़्यादा काम आने वाली है अभी। ओके तो चारों तरफ अपने हॉपर लग चुके हैं। अब यार देखो बीच साइड का जो मतलब सेंटर ब्लॉक है ना, बस उसके एक ब्लॉक साइड में मेरे को एक डर्ट ब्लॉक और प्लेस करना है और इस डर्ट ब्लॉक के ऊपर मेरे को चार ग्लास लगाने हैं। तो एक दो तीन चार, और बेसिकली ये इसलिए लगाने हैं क्योंकि यहाँ पर ना हम लोग थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर हमको लेडर लगा के आना पड़ेगा। अभी इस ग्लास ब्लॉक को मैं चारों तरफ से कवर कर देता हूँ। बस जिस तरफ हमने गैप छोड़ा है ना, मतलब जो सेंटर वाला पार्ट है, वहाँ पर हमें ग्लास नहीं लगाना है क्योंकि ये अपने ऊपर आने काम आएगा। अभी फिलहाल मेरे को लेडर्स भी लेकर आनी पड़ेगी, अभी तो एक ही है, नीचे अपनी चेस्ट में काफ़ी सारी पड़ी है तो वो सारी लेडर्स लेकर आएंगे, वो भी इधर लगानी है। तो चलो अभी फिलहाल इतना काम अपना कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, चारों तरफ यहाँ पर ना एक एक ब्लॉक और लगाने हैं। मतलब हमें जो भी चीज़ अभी करनी है ना वो चारों तरफ सेम करनी है, तभी अपने फार्म की जो लुक है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आने वाली है। और इसके ऊपर मेरे को एक डर्ट ब्लॉक लगाना है कुछ इस तरीके से, चारों के ऊपर लगाते हैं। ओके तो वन टू थ्री एंड फोर। अब इसके बगल में भी मेरे को ग्लास ब्लॉक्स लगाने पड़ेंगे, तो कुछ इस तरीके से इधर भी मेरे को ग्लास ब्लॉक लगाने हैं। और इसके बाद अभी हमारा पिस्टन का काम है, मतलब ये इसके ऊपर हमें माइन कार्ट लाकर लगानी पड़ेगी। वो खैर आपको आगे चल के एकदम मस्त मजा आता जाएगा भाई। फार्म बनाने का जो मजा है ना भाई, सच्ची में नेक्स्ट लेवल है, एकदम अलग ही मजा आता है भाई फार्म बनाने में। अभी देख रहे हो अभी से कितनी ज़्यादा बढ़िया लुक आने लगी है भाई अपने फार्म की। जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा ना तो ये और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। अभी ना फिलहाल गाइस जल्दी से नीचे चलते हैं, और मैं तो ये सोच रहा हूँ कि यार देखो नीचे जाने से बढ़िया ना सारा का सारा सामान ना ऊपर ही ले आता हूँ मैं, क्योंकि बार बार ही नीचे आना पड़ेगा ना, बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो यहाँ पर ना मैं दो तीन हॉपर रख देता हूँ, ये इसलिए रख रहा हूँ ताकि मैं अपनी ना थोड़ी सी इन्वेंटोरी खाली कर लूँ, क्योंकि यार अभी इस टाइम ना पूरी भर चुकी है। तो इसके अंदर कुछ जो जो सामान अभी काम का नहीं है ना उसको मैं निकाल के डाल देता हूँ इसके अंदर से। नेम टैग का भी कोई भी यूज़ नहीं है तो इसको ना गाइस अभी इसी के अंदर डाल देते हैं, ठीक है। ये स्वॉर्ड वगैरह भी किसी काम नहीं आने वाली। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल आलतू फालतू का सारा सामान मैंने इन हॉपर्स के अंदर डाल दिया। अभी फिलहाल जल्दी से हम लोग ना नीचे उतरते हैं ताकि हम लोग जितना भी सारा सामान है ना इन शलकर बॉक्स के अंदर वो सारा का सारा ले जाकर अभी हम लोग ऊपर रखने वाले हैं, मतलब ताकि हमें बार बार ही नीचे ना आना पड़े, क्योंकि अगर ऐसे बार बार ही नीचे आऊंगा ना एक ना एक बार मेरे को लग रहा है मैं मर जाऊंगा। फिलहाल जो डर्ट गिरी थी वो भी मैंने इसी बहाने कलेक्ट कर ली। जल्दी से गाइस इसको तोड़ते हैं, और न, इसको नहीं तोड़ना है ऐसे, इसको हमें अपनी सिल्क टच वाली पिकैक्स से तोड़ना है, वरना ये हमें वापस नहीं मिलने वाली। कोई टेंशन नहीं है, इसके अंदर जो सामान है वो हम दूसरी एंडर चेस्ट बनाएंगे तो मिल जाएगा। एंडर चेस्ट की यही तो खास बात है, इसके अंदर जो चीज़ स्टोर होगी ना समझ लो वो आपकी गूगल ड्राइव पे अपलोड हो गई है, वो अब कभी डिलीट नहीं होने वाली। वैसे हाँ गूगल ड्राइव से हम डिलीट कर सकते हैं, लेकिन एंडर चेस्ट से भी तो निकाल सकते हैं। तो हाँ गाइस ये पूरी गूगल ड्राइव वाली बातचीत है इसमें। अभी पहले अभी मैं इससे क्यों जा रहा हूँ ऊपर भाई, इतना महंगा इलाइट्रा लेकर आया हूँ मैं एंडर ड्रैगन को मार के, और फिर भी मैं मजदूरी कर रहा हूँ भाई एकदम अलग ही। ओके तो अभी फिलहाल ये ना इसमें थोड़ा सा डर रहता है यार, इसको ना एकदम तमीज में उतारना पड़ता है, वरना कभी कभार हेल्थ चले जाती है। ओके तो ऐसे गोल गोल घुमाता कभी हेल्थ नहीं जाएगी। हाँ तो अभी फिलहाल मैं सारा सामान लेकर ऊपर आ चुका हूँ। एक ना प्लेटफॉर्म बना लेते हैं गाइस, यहाँ पर ना थोड़ा सा दूर इधर हम लोग एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं। यहाँ पर मैं अपना सारा सामान रखूंगा, एक दो, इधर दो लगा दिए, सेम टू सेम दो इस साइड भी, एक दो। तो बीच में मैं लगा देता हूँ अपनी एंडर चेस्ट एंड बाकी चारों साइड पर ये सारे शलकर बॉक्स लगा देता हूँ। मेरा व्हाइट वाला शलकर बॉक्स कहाँ है? नीचे रह गया क्या? एक शलकर बॉक्स तो नीचे ही रह गया, उड़ रहा हूँ ना। ओके तो भाई साहब जी एक शलकर बॉक्स अपना नीचे ही रह गया था। चलो कोई नहीं, अभी फिलहाल घुमा फिरा के मेरे को इसी से ऊपर जाना पड़ेगा। भाई साहब इतनी ज्यादा सीढ़ियां चढ़नी पड़ेगी, मेरे को तो सोच के भी डर लग रहा है। तो चलो गाइस फाइनली पूरे के पूरे पांच हजार साल बाद हम लोग इस जगह पर वापस से ऊपर पहुंच चुके हैं। एक शलकर बॉक्स नीचे रह गया था, उस चक्कर में भाई इतने चक्कर लगाने पड़ गए। मतलब मेरे पास ना ये मतलब रॉकेट्स खत्म है, वरना तो इतना ज्यादा टाइम लगता ही नहीं। ओके तो अभी फिलहाल मैं सब कुछ अपना सामान लेकर ऊपर आ चुका हूँ। और अभी सबसे पहले मेरे को ना यहाँ पर लैडर्स लगानी है ताकि मेरे को ऊपर जाने में भी आसानी हो। तो ये जो अपनी चार लैडर्स है इसको यहीं पर लगाना है, एक दो तीन, वैसे इतनी बहुत है। ये वाला ब्लॉक हम लोग हटा देते हैं और हाँ ये इधर भी तो लगेगी, ठीक है। तो चारों अपनी लेडर्स लग गई है। ओके तो अब जो आगे का काम है ना गाइस, उसके लिए हमें चाहिए होगी माइन कार्ट। तो माइन कार्ट में काफी सारी लेकर तो आया था, बट अभी उसका यूज नहीं है, माइन कार्ट का यूज नहीं है, अभी यूज है माइन कार्ट विद हॉपर्स का। तो इसको हम लोग यहाँ पर रखते हैं। ये सारी की सारी माइन कार्ट विद हॉपर हो गई है। ये अपना मतलब कि अपने पिस्टन एंड लीवर हो गए, इसका यूज है। और साथ ही मेरे को काफी सारे स्टोन ब्रिक्स चाहिए होंगे, इसको भी मैं अपने साथ लेकर जाने वाला हूँ ऊपर, क्योंकि अभी इनका बहुत ज्यादा यूज होने वाला है। अभी फटाफट से हम लोग पहले आ चुके हैं ऊपर। ओ अभी तो मैं सीधा नीचे चले जाता। ओके ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग इसे <laughs> डर्ट को बगल में रखते हैं। एंड अब मेरे को ना पहले तो गाइस देखो डर्ट को इधर लगाना है, नीचे जो हॉपर है ना उसके बगल में। फिर यहाँ पर एक छोटी सी जंप मारनी है, फिर इसके पीछे भी एक और डर्ट लगानी है। अब गाइस मेरे को क्या करना है, ये जो पिस्टन है ना इसको कुछ इस तरीके से रखना है कि इसका जो फेस है वो इस साइड पर होना चाहिए, ठीक है। तो अभी इसका फेस इस जगह पर है। अब इस डर्ट को मेरे को यहाँ से हटाना है, पिकैक्स का भी यूज़ नहीं है, इसको हटा देते हैं, ठीक है। तो ये हट चुकी है। अब गाइस मेरे को क्या करना है, ये ओहो एक चीज़ मैं लाना भूल गया, मेरे को गाइस अभी ना रेल भी लानी पड़ेगी। मैं ऊपर तो लेकर आ गया हूँ, सब कुछ इसी में है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये पिंक वाली कहांगे, हाँ तो ये रेल भी ऊपर लेकर जानी पड़ेगी, क्योंकि ये जो माइन कार्ट विद हॉपर है ना इसको हम लोग रेल के ऊपर ही रख पाएंगे, अदरवाइज रख वैसे नहीं रख पाते। अब गाइस देखो ये जो रेल है ना इसको मुझे इस हॉपर के ऊपर प्लेस कर देना है कुछ इस तरीके से। अब उसके बाद इसी रेल के ऊपर मेरे को रखना है माइन कार्ट विद हॉपर को। अब क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो हम लोग ना यहाँ पर एक डर्ट लगा देते हैं। अब इसके बीच में मेरे को यहाँ पर रखना है एक स्टोन ब्रिक। एक टाइप से कोई भी आप ब्लॉक रख सकते हो, जरूरी नहीं है स्टोन ब्रिक, गोल्ड ब्लॉक भी रख सकते हो, डायमंड ब्लॉक भी रख सकते हो, वो आपकी अमीरी के ऊपर डिपेंड करता है कि <laughs> आप पे कितनी चीज़ किस अमाउंट में है। अभी फिलहाल यहाँ पर आपको लीवर लगाना है। अब बस इसे ऑन कर देना। ओ, ओ, ओ गड़बड़ होगी, गड़बड़ होगी भाई साहब, एक सेकेंड, ये ऐसा कभी कभार हो जाता है, मुझे पता था मेरे साथ जरूर होगा। तो गाइज ये ग्लिच हो गया, मतलब ग्लिच नहीं हुआ, ये एक टाइप से ना गलत हो गया। तो चलो गाइस कोई दिक्कत की बात नहीं, ऐसी छोटी मोटी गलती होते रहती है। तो लास्ट टाइम मैंने बस गलती ये करी कि जब मैंने इस पिस्टन को पुश करा था ना, तो मुझे इसे पुश करने से पहले वो जो माइन कार्ट के नीचे रेल थी मुझे उसे रिमूव करना था। अभी फिलहाल उस रेल को हम लोग दोबारा से कलेक्ट कर लेते हैं और फटाफट से इसको हम लोग यहाँ से हटाते हैं। दोबारा से इसको मेरे को इधर नीचे रखना है, इसके ऊपर रखना है हॉपर। अब मुझे ना पहले इस रेल को यहाँ से रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखो अब ये इसके ऊपर एकदम होल्ड हो चुके हैं, यहाँ से कहीं पर भी जाने नहीं वाले। अब मुझे यहाँ पर रखना है ये वाला स्टोन ब्रिक, इसको इधर से रखा अब इसे हम लोग पुश कर कर देखते हैं और लेट्स गो गाइस, इस बार एकदम बढ़िया तरीके से हो गया है। ये जो मतलब कि माइन कार्ट है वो स्टोन इस माइन कार्ट के अंदर जा चुका है और यही हमें करना था। अभी फटाफट से गाइस हम लोग इस लीवर को तोड़ के भी कलेक्ट कर लेते हैं। भाई सामान मेरे को बिल्कुल भी इस टाइम पर वेस्ट नहीं करना है। और अभी ये जितना भी डर्ट है ना भाई, ये भी मैं सारा का सारा कलेक्ट करने वाला हूँ, क्योंकि अभी अगर कमी पड़ गई ना तो वापस नीचे बिल्कुल नहीं जाना चाहता मैं। ओके अभी गाइस देखो इस तरीके से हमने जैसे इस साइड पर करा है ना, सेम टू सेम इसी तरीके से हमें चारों साइड पर ये करना है। तो चलो कोई नहीं, कर देते हैं, फिर क्या दिक्कत है। पहले हमें यहाँ पर रखना डर्ट, फिर डर्ट के पीछे एक और डर्ट। अब यहाँ पर हमें ऊपर रखनी है ये रेल इस हॉपर के ऊपर। अब इस रेल के ऊपर हमें रखना है माइन कार्ट विद हॉपर, और इसको भी हटा देना हमें जो पीछे नीचे रेल लगाई थी। अब ये इस जगह पर होल्ड हो चुका है, इस जगह पर हमें रखना है स्टोन। स्टोन नहीं नहीं पहले स्टोन नहीं, वरना फिर पिस्टन का फेस ना इस साइड पर नहीं आ पाएगा। तो ये जो पिस्टन है इसको कुछ इस तरीके से रखना है और पहले यहाँ जंप मार लेता हूँ ताकि इसका फेस इसी साइड पर आए। ओके तो अभी ये एकदम परफेक्ट है। अब यहाँ पर बगल में ये रखना है, लीवर रखना है और इसे बस ऑन कर देना है ताकि पिस्टन इसे पुश मार दे इस साइड पर। लेट्स गो, इस बार भी एकदम परफेक्ट हो गया ना। ओके हाँ, तो ये देखो अपनी माइन कार्ट यहीं पर है, सब कुछ परफेक्ट है। अभी जल्दी से इसे ऑफ करते हैं और सारा का सारा सामान कलेक्ट करते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल चारों साइड पर मैंने यहाँ पर माइन कार्ट के ऊपर ही वाला जो स्टोन है वो टिका दिया है। अब बस मुझे ना इनके हॉपर से अपना वो कलेक्ट करना पड़ेगा सारा का सारा, मतलब कि जितना भी उसके अंदर माइन कार्ट गिरा है वो भी, क्योंकि बाद में यूज होने वाला है अपने। तो पहले हम लोग ना यहाँ की जो सारी डर्ट है उसको रिमूव कर देते हैं। और अभी मेरे को ये नहीं समझ आ रहा, ओके तो यहाँ से मैं इसके नीचे वाले हॉपर में हाथ डाल सकता हूँ। <laughs> ये देखो मैंने अपनी रेल को यहाँ से बाहर निकाल लिया है। अभी गाइस जल्दी से इसको भी तोड़ते हैं और अभी अपना इतना काम कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद ना गाइस मुझे यहाँ पर बस ग्लासेस लगाने हैं और आगे का काम करना है। और ग्लासेस सिंपल तरीके से नहीं लगेंगे, पहले मुझे यहाँ पर प्लेस करना है, उसके बाद एक दो तीन इस तरीके से रखने हैं। फिर यहाँ पर भी एक प्लेस करना है नीचे, और यहाँ पर ये जो भी गलत लगाया ना इसको गाइस मैं हटा दूंगा, ठीक है। एक दो तीन। तो गाइस यार देखो ये वाली जो बैक साइड है ना, मुझे यहाँ पर एक ग्लास ब्लॉक और लगाना है और इस ग्लास ब्लॉक के ऊपर भी मेरे को एक ग्लास ब्लॉक और लगाना पड़ेगा, बट अभी नहीं, उसको पहले लगाने से पहले हम लोग ना यहाँ पर इसे पूरा कवर करते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने इसे एकदम चारों तरफ से कवर कर दिया। अभी एक ब्लॉक मैं यहाँ पर लगाता हूँ, इसके ऊपर भी लगाए हैं एंड सेम टू सेम ऐसी मैं चारों तरफ कर देता हूँ और चारों तरफ मैंने कर दिया है। ओके लेट्स गो. तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से हम लोग पहले यहाँ से नीचे चलते हैं। अब मुझे ना स्टेयर्स लेकर आनी है और माइन कार्ट लेकर आनी है। और आपको तो पता है कि मैं माइन कार्ट अपने साथ लाया नहीं था, मैं ब्लॉक ऑफ आयरन लाया था, तो इसी से हम लोग माइन कार्ट बना लेंगे। थोड़े बहुत आयरन इंगट भी लेकर चलता हूँ, इससे अपनी एक माइन कार्ट और बन जाएगी। तो स्टेयर्स जहां तक मुझे याद है मैंने इसके अंदर रखी थी, ठीक है। तो ये रही अपनी ट्वेंटी स्टेयर्स, इसको अपने साथ लेकर चलते हैं सीधा ऊपर, लेट्स गो. और इसको ना गाइस मुझे उल्टा करके लगाना है इस साइड में, रुक जाओ, ये रही स्टेयर्स ना, तो इसको गाइस मुझे ना उल्टा करके लगाना है कुछ इस तरीके से। और ये मैंने ये तो ब्लॉक ही लगा दिया। हाँ तो कुछ इस तरीके से मुझे इन सभी स्टेयर्स को लगाना है चारों साइड पे। तो एक दो तीन और ये रही चार। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने चारों साइड इन स्टेयर्स को उल्टा करके लगा दिया है। अब बस इन्हीं स्टेयर्स के जो पीछे वाला ब्लॉक है ना, जिसको हमने माइन कार्ट के अंदर डाला है, इस ब्लॉक के ऊपर मुझे रखनी है इन रेल को, और उनकी शेप बस इस तरीके से होनी चाहिए, मतलब कि फ्रंट साइड पर होनी चाहिए। तो चारों के ऊपर जल्दी से रखते हैं और इसके ऊपर गाइस अब हमें रखनी है माइन कार्ट, और माइन कार्ट तो हम बनाने वाले हैं पहले, इसीलिए मैं क्राफ्टिंग टेबल को भी इधर ही ला के रख दिया था। तो माइन कार्ट बनाने के लिए पहले मेरे को इन गोल्ड इंगेट्स को पहले ना थोड़ा बहुत कन्वर्ट करना पड़ेगा। सारे एक साथ नहीं करूंगा, वरना मेरे को फिर काफ़ी ज़्यादा ना नीचे फेंकने पड़ जाएंगे। ओके तो पहले थोड़ी सी ना जगह बना लेते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने सभी ब्लॉक ऑफ आयरन को आयरन इंगट में कन्वर्ट कर लिया है। और अभी ना ये जो आप रेल देख पा रहे हो ना, इस एक रेल के ऊपर हमें टोटल 24 माइन कार्ट रखनी है और इतना तो अपने पास स्पेस भी नहीं है, इसलिए पहले ना मुझे यहाँ पर थोड़ी बहुत जगह बनानी पड़ेगी। एक बारी जल्दी से नीचे चलते हैं। ये जो हॉपर है ना गाइस, इसी के अंदर हम लोग अपना सामान और डाल देते हैं। यहाँ पर और हॉपर रख देते हैं इस साइड पर, ताकि मुझे याद रहे जो फालतू का बाकी वाला सामान था वो मैंने किस साइड पर डाला है। तो इधर सारे हॉपर मैं लगा देता हूँ और इसके अंदर अपना जो भी फालतू का सामान है जिसका भी यूज नहीं है उसको ड्रॉप कर देते हैं। ये सारा इसके अंदर डाल देता हूँ फटाफट से। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जितना भी फालतू का सामान था वो मैंने सारा का सारा इन हॉपर्स के अंदर डाले। और एक सेकंड भाई, मेरे को खाना तो चाहिए होगा भाई, खाना फालतू नहीं है, हाँ खाना काम आएगा, इसको अपने साथ रखने वाले हैं। और अभी फिलहाल जल्दी से हम लोग ना पहले यहाँ से ऊपर चलते हैं और फटाफट से गाइस काफी सारी माइन कार्ट हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं। तो ये रही अपनी क्राफ्टिंग टेबल, 64 64 64 64 64, इससे अपनी सारी माइन कार्ट यहाँ पर बन चुकी है। और अभी मैंने एक एक गड़बड़ कर दी है, सारा अपना आयरन अब गिरने वाला है। चलो कोई नहीं, यहीं पड़े रहेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी फटाफट से गाइस हम लोग यहाँ पर चलते हैं। इसके ऊपर ना हमें एकदम कॉर्नर में रखनी है माइन कार्ट। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, मेरे को पूरी गिन के डालनी है 24, 5 हो चुकी है ना, रुक जाओ पहले इसको ऊपर कर देते हैं ताकि मेरे को इसको डालने में ना जल्द देरी ना हो। हाँ तो अब ठीक है, 5 हो गई थी, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 और ये होगी अपनी 24। तो चलो अभी फिलहाल यहाँ पर टोटल 24 माइन कार्ट हो चुकी है। और आप लोग सोच रहे हो कि ऐसा क्यों कर रहा हूं, तो अभी सीन कुछ ऐसा है, अगर मैं इनमें से किसी एक, ये सारी की सारी एक ही जगह पर पड़ी है और ये देखो डैमेज देखा गाइस आपने, छूते ही इस पे से मेरे को कितना डैमेज मिल रहा है। और सोचो अगर मैं इसमें गलती से बैठ गया तो मेरी पूरी बैंड बजने वाली है। एक बार मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, मेरी अभी देखना सिर्फ 2 एचपी गई है, मैंने डायमंड आर्मर, और तेरी आर्मर तो उतार रखा है, ओके फिर भी काफी कुछ मैंने पहन रखा है यार। यहाँ पर पैंट है, बूट है, हेलमेट है और हेल्थ देखो कितनी ज्यादा जा रही है। जब इसके अंदर मॉब्स गिरेंगे ना तो बहुत गंदी तरह मरने वाले हैं वो। तो अभी इतना काम हो चुका है, यहाँ पर टोटल मैंने 24 माइन कार्ट डाल दिया है। अभी जल्दी से हम लोग और आयरन कलेक्ट करते हैं और फटाफट से गाइस और माइन कार्ट हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं। तो 64 इधर रखा, 64 इधर रखा और अभी 42 बीच में डालते हैं और दोबारा से काफी सारी यहाँ पर माइन कार्ट बन चुकी है। तो इसके अंदर 24 हो चुकी है। अभी जल्दी से हम लोग इसके ऊपर भी 24 लगाते हैं। तो 1 2 3 4 5 6 7। तो लो गाइस अभी फिलहाल इसके अंदर भी मैंने 24 माइन कार्ट लगा दिया है। और अभी ना एक अच्छी बात यह है कि मैंने एक माइन कार्ट भी एक्स्ट्रा नहीं बनाई भाई, जितनी भी थी ना वो एकदम पूरी परफेक्ट 96 ही बनी थी। अपना आयरन भी यहाँ पर सही सलामत बच गया, वैसे बन भी जाती कोई नुकसान नहीं था, अपना ही फायदा था। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से हम लोग एक बार ही नीचे चलते हैं और जो भी अपने काम के ब्लॉक्स हैं ना वो सारे के सारे लेकर आते हैं। तो सबसे पहले ना गाइस अभी मेरे को जरूरत पड़ने वाली है डर्ट की, स्टोन ब्रिक्स भी मेरे को काफी सारे चाहिए और साथ ही मेरे को चाहिए होगी स्काफोल्डिंग भी चाहिए और पिस्टन का कोई यूज़ नहीं है। ब्रिक्स का तो भैया अभी बहुत ज़्यादा यूज़ है, तो ब्रिक्स तो ले लो, कारपेट भी ले लेता हूँ और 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 मेरे को स्टेयर्स भी चाहिए, डर्ट तो चाहिए ही चाहिए। एंड गाइस अब मेरे को चाहिए होगा ट्रैप डोर, जो कि मैंने अपनी एंडर चेस्ट में नहीं, एंडर चेस्ट के बगल वाले शलकर बॉक्स में रखा हुआ है। तो ट्रैप डोर ले लेते हैं, ग्रैंड स्टोन ले लेते हैं, स्नो ले लेते हैं अभी, क्योंकि गाइस इन सब का यूज़ होने वाला है। तो वैसे मेरे को ट्रैप डोर बहुत सारे ही चाहिए होंगे, बट अभी मैं सारे एक ही बार में नहीं लेकर जाने वाला। अभी स्टोन ब्रिक्स ले चलते हैं थोड़े। और हाँ यार ग्लासेस भी अभी बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली है, तो जितना भी बाकी स्पेस है उसी स्पेस में मैं ग्लास कलेक्ट कर लेता हूँ। और अभी फिलहाल इतना बहुत है, थोड़ा सा स्टोन ब्रिक्स लेते हैं। और वैसे कहीं दूर थोड़ी है यार, वापस आ जाएंगे। तो चलो अभी फिलहाल मैं वापस यहाँ पर ऊपर आ चुका हूँ। जल्दी से गाइस हम लोग आगे का काम स्टार्ट करते हैं। तो आगे हमें क्या करना है, ये जो आप एरिया देख पा रहे हो ना गाइस, इससे हमें दो दो ग्लास ब्लॉक ना ऊपर बनाने हैं। बट उससे पहले ना गाइस ये जो सेंटर एरिया है यहाँ पर भी मेरे को एक ब्लॉक ऊपर जाना पड़ेगा, क्योंकि गाइस मेरे को ना यहाँ पर ट्रैप डोर लगाना है एकदम सेंटर में। तो दो डर्ट ब्लॉक मैं इधर लगाता हूँ, इसके सामने हम लोग एक ट्रैप डोर लगा देते हैं कुछ इस टाइप से। इसी के ऊपर खड़े होकर ना गाइस यहाँ पर मैं एक्सपी कलेक्ट करूंगा जब ये फार्म पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो पहले हम लोग ना यहाँ पर शवल से इन डर्ट को हटा देते हैं, इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो अपना ये सेंटर ट्रैप डोर हो चुका है, इसके ऊपर हमको खड़े होना है जब फार्म कंप्लीट हो जाएगा। अभी नहीं, अभी ज़्यादा खुशी मतलब कि खुश होने की जरूरत नहीं है। अभी हम लोग आगे का काम स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले ये जो चारों एरिया ना गाइस मेरे को यहाँ पर ट्रैप डोर रखना है, मतलब ट्रैप डोर नहीं कारपेट रखना है। वन टू थ्री फोर, तो चारों साइड पर अपना कारपेट हो चुका है। आगे का काम ये है कि ये जो ग्लासेस है मेरे को इन्हें यहाँ पर लगाना पड़ेगा ऊपर के लिए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से हम लोग आगे का काम करते हैं। तो पहले ना मेरे को यहाँ पर दो टेम्परेरी ब्लॉक्स लगाने हैं ताकि मैं इसके ऊपर डबल डबल ग्लास लगा पाऊँ। और अब मुझे इन ब्लॉक्स को तोड़ देना है। काश यार ये डर्ट होती, मेरी ना डर्ट खत्म हो चुकी है और अब मुझे अपने स्टोन ब्रिक्स वेस्ट करने पड़ रहे हैं। बट कोई दिक्कत की बात नहीं, मैं एक्स्ट्रा लेकर आया हूँ। स्टोन ब्रिक्स नहीं कम पड़ेंगे, ग्लासेस कम पड़ सकते हैं, ये बात मैं मानता हूँ। एक दो, सेम टू सेम इधर भी एक और दो, और इधर भी गाइस मेरे को इधर दो मतलब कि ग्लास ब्लॉक्स ऊपर की तरफ में लगाने हैं। तो सेम टू सेम चारों साइड ये कर देते हैं जल्दी से। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने चारों साइड अपनी कंप्लीट कर दिया है। फटाफट से ये वाले जो मतलब कि ब्रिक्स है इसको मैं तोड़ देता हूँ। ओके गाइस लेट्स गो. अभी फिलहाल चारों साइड अपनी कंप्लीट हो चुकी है। अभी बस मेरे को ना इन सभी साइड को आपस में कनेक्ट करना है। वो कैसे, मुझे पहले ना यहाँ पर भाई देखो एक ब्लॉक ऊपर जाना पड़ेगा। ऊपर चढ़ के वाली जो डर्ट है ना गाइस इसको हटा देते हैं। और अब फटाफट से गाइस इसको ना कुछ इस तरीके से मेरे को बस आपस में कनेक्ट करते जाना है। जैसे पीछे से आ रही है बस पीछे पीछे जाना है ताकि ये जो अंदर की शेप है ना ये भी पूरी की पूरी मेंटेन रहे। ये देख रहे हो मतलब क्या लुक आ रही है। तो बस इसी लुक को हमें मेंटेन करने के लिए इस तरीके से इसे जोड़ना पड़ेगा। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल ग्लास ब्लॉक से मैंने ऊपर वाली साइड भी जो है पूरी कंप्लीट कर दिया है। अब देखो ये ऐसी हो जाए ना जब, उसके बाद हमें ना यहाँ पर इसकी एक लेयर और बना देनी है, बस एक। तो यहाँ पर मैं एक ब्लॉक इधर लगाता हूँ, एक ब्लॉक इधर लगा देता हूँ और बस अब इधर से हम लोग ना यहाँ पर इसकी एक लेयर और बनाना स्टार्ट कर देते हैं। जब मैं वहां तक पहुंच जाऊंगा तो समझ जाऊंगा ये पूरी फिनिश हो गई है, वरना इस तरीके से लगाते रहूंगा ना तो पता नहीं चलेगी कहां तक पहुंच गई है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने चारों तरफ ग्लास ब्लॉक की एक लेयर और बना दिया है। और अब जो अपना फार्म है ना भाई देखने में काफी ज्यादा खतरनाक लग रहा है। इसको देख के ऐसा लग रहा है कि हाँ भाई सच्ची में बहुत तगड़ा काम करने वाला है, इससे हमें ढेर सारी एक्सपी मिल जाएगी। फिलहाल छोड़ो यार फालतू की बात बहुत होगी। अब इसके बाद हमें गाइस क्या करना है, ये जो कारपेट है ना इसके ऊपर पांच ब्लॉक्स और लगाने हैं। तो one two three फोर, हाइट कम पड़ गई, एक सेकेंड, ये फाइव, ठीक है। तो अभी पांच ब्लॉक यहाँ पर लग गए हैं। अभी पहले हम लोग इस वाले ब्लॉक को हटाते हैं। अब गाइस हमें लेने अपने ट्रैप डोर। ट्रैप डोर मैंने ऑलरेडी ले रखे हैं, तो इन ट्रैप डोर को बस यहाँ पर ऐसे इस तरीके से प्लेस कर देना है पांचों ब्लॉक्स के किसी भी साइड पर, बस इसे इस तरीके से यहाँ पर बंद कर देना है। और अभी ये वाले जो ब्लॉक है ना, बस हमें इन्हें तोड़ देना है। बाद में आप चाहो तो नीचे हॉपर से कलेक्ट कर सकते हो अगर ज़्यादा ही गरीबी आ रही है तो। बाकी हमारे पास तो भैया ढेर सारे हैं, ठीक है। तो अभी अगर इतना काम हो जाए तो इसके अगल बगल ना गाइस हमें लगाने हैं ग्रिंड स्टोन, मतलब ग्राइंड स्टोन बोलते हैं, ग्रिंड स्टोन बोलते हैं, मेरे को इसकी प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, बट जो भी कहते हैं भाई हमारे लिए तो ये एक छोटा सा मटेरियल है। <laughs> तो इसको हमें यहाँ पर प्लेस करना है। वन, ये शायद से सात यहाँ पर लगाने हैं, हाँ सात लगाने, तो one two three four five, ओ, ओ एक सेकेंड यार, कंट्रोल दबाना पड़ रहा है इसके लिए, सेवन। तो चलो अभी यहाँ पर सात ब्लॉक अपने लग चुके हैं। जल्दी से हम लोग नीचे उतरते हैं और अभी फटाफट से गाइस हम लोग यहाँ पर भी सात ब्लॉक्स लगाते हैं इसके। One two three four five six seven. तो चलो अभी फिलहाल गाइस दोनों साइड पर मैंने यहाँ पर इसे लगा दिया है। तो कुछ इस टाइप की लुक आएगी जब ये एक मतलब पूरे कंप्लीट हो जाएंगे। अभी सेम टू सेम यही चीज़ हमें चारों साइड करनी है। और भाई साहब इस माइन कार्ट में जाते मेरी एचपी देख रहे हो कितनी तेज जा रही है। ओ हेलो, मैं गलती से इसके अंदर बैठ गया था भाई, मैं खाना खाने जा रहा था और लेफ्ट क्लिक हो गया, लिटरली हाफ एचपी बचाऊं मैं। भाई साहब सच्ची में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। मैंने इतने आर्मर पहन रखे हैं तब मेरी बैंड बच जा रही है, और बेचारे वो मॉब्स की तो भाई साहब हालत ही खराब होने वाली है इसके अंदर गिर के। तो चलो कोई नहीं, अगर इतना काम कंप्लीट हो गया है अभी फटाफट से हम लोग इस चीज़ को चारों तरफ बनाते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने चारों साइड ऑलमोस्ट पूरी की पूरी कंप्लीट कर दिया है। अभी ना जल्दी से गाइस हम लोग यहाँ पर भी काफ़ी सारे मतलब ग्रीन स्टोन लगा देते हैं। और लेट्स गो गाइस, अभी फिलहाल समझ लो अपना जो फार्म है वो ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट कंप्लीट नहीं यार, एट्टी नहीं, एट्टी नहीं कहेंगे इसे, सिक्सटी परसेंट कंप्लीट हो चुका है। क्योंकि इसके बाद जो बाकी का काम है ना वो है तो बहुत ज़्यादा सिंपल, बट उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। मेन जो अपना फार्म है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब बस हमें वो जगह बनानी है जहां पर ना वो मॉब्स, वो पिगलिन्स स्पॉन होने वाले हैं। तो वो जितनी ज़्यादा हम लोग बड़ी जगह बनाएंगे ना उतने ज़्यादा मॉब्स आएंगे, उतना ज़्यादा गोल्ड मिलेगा, उतनी ज़्यादा एक्सपी मिलेगी। इसलिए वो जो जगह है ना मैं बहुत ज़्यादा बड़ी ही बनाने वाला हूँ। तो अभी गाइस अपना इतना काम हो चुका है, तो अब इसके बाद हमें क्या करना है, मैं स्नो ना अपने साथ ऊपर ले आया था और अभी ये जो स्टेयर्स है गाइस वो मुझे यहाँ पर लगानी है। तो स्टेयर्स को ना गाइस मुझे एक इधर रखना है और दूसरे को कुछ इस तरीके से यहाँ पर रख देना है, ताकि वो लोग ना मतलब जो मॉब्स है वो अगर एक बार इसके अंदर चले जाएं तो यहाँ से बाहर बिल्कुल भी ना निकल पाए। तो सेम टू सेम यही चीज़ मेरे को चारों तरफ करनी है। तो वन टू और सेम टू सेम इस साइड पर थ्री, अभी इधर भी लगाना है। कमी तो नहीं पड़ेगी ना स्टेयर्स की? नहीं यार, कमी अगर पड़ भी गई तो इतने सारे स्टोन ब्रिक्स है भाई, बना लेंगे दो मिनट के अंदर। क्राफ्टिंग टेबल भी हमारे पास पड़ा हुआ है। तो चलो गाइस अभी फिलहाल मैंने चारों साइड कंप्लीट कर दिया। अभी जल्दी से ये वाली स्नो लेते हैं और स्नो को ना मेरे को मतलब ना यहाँ पर पांच पांच पीस लगाने हैं चारों तरफ, कुछ इस तरीके से, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। तो अभी जल्दी से गाइस इसी चीज़ को हम लोग चारों साइड रिपीट कर देते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने चारों साइड स्नो को भी लगा दिया है और अब बस इस स्नो के ऊपर मुझे लगाना है ग्लासेस को। तो इसको हम लोग पहले यहाँ पर प्लेस कर देते हैं क्योंकि स्नो के ना एकदम डायरेक्टली ऊपर लग नहीं पाएगा। तो अभी एक दो तीन, तीन ग्लास इधर लगेंगे, सेम टू सेम इधर भी हमें लगाना है। एक मिनट यार, मेरे को इसके ऊपर से जंप करना पड़ेगा। एक दो, तीन, इधर भी सेम टू सेम, एक, दो, तीन। अभी गाइस जल्दी से हम लोग हर साइड ऐसे ही कर देते हैं, एक, दो, तीन। तो लेट्स गो गाइस, चारों तरफ यहाँ पर ग्लासेस भी लग गए हैं, ऑलमोस्ट सारा का सारा काम कंप्लीट हो गया है। जल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा नीचे, क्योंकि गाइस अभी हमें वो वाला सिस्टम भी बनाना है, मतलब कि मेरे को नीचे ना चेस्ट लगानी पड़ेगी जिसके अंदर वो सारा का सारा सामान आकर इकट्ठा होगा, अपना गोल्ड और भी जो भी सारा का सारा आइटम है। तो भी फटाफट हम लोग यहाँ से नीचे उतरते हैं और साथ ही मैं शवल को भी ले लेता हूँ। और ये जो फालतू की डर्ट है ना, मुझे पहले इस डर्ट को ना गाइस यहाँ से हटाना पड़ेगा, क्योंकि इनसे लुक थोड़ी काफ़ी, थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा खराब हो रही है। और ये जो नीचे वाले हॉपर्स हैं इसको भी मैं हटाता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर जो भी सामान है वो तो खैर ऑटोमेटिकली कलेक्ट हो जाएगा। तो चलो फिलहाल यहाँ से इन सभी हॉपर्स को मैंने हटा दिया। और गाइस अभी ना फिलहाल मैंने एक बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी, मैं अपने साथ यार चेस्ट लाना ही भूल गया हूँ। अभी मेरे को वापस से नीचे जाना पड़ेगा यार, शिट। चलो कोई नहीं, चल लेते हैं, थोड़ा बहुत टाइम खराब ही हो जाए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं अपनी सारी की सारी चेस्ट क्राफ्ट करके वापस आ चुका हूँ अपने गोल्ड एक्सपी फार्म पे। और गाइस अभी ना फटाफट से हम लोग यहाँ पर अपना स्टोरेज सिस्टम बना लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ये जो चेस्ट है मुझे इसे यहाँ पर प्लेस करना है, तो एक और इसी के बगल में लगा देंगे दूसरी वाली, और इसके नीचे लगाना है मेरे को अपना एक ब्रिक जिसके ऊपर मैं अपनी एक और चेस्ट रखने वाला हूँ। तो इस तरीके से इसे मैंने रख दिया। और गाइस साथ के साथ ना हॉपर की भी हमें जरूरत पड़ने वाली है, तो हॉपर भी एकदम साथ साथ ही रखेंगे। तो एक चेस्ट यहाँ आएगी, दूसरी यहाँ आएगी, तीसरी यहाँ और चौथी यहाँ। बाकी स्टोरेज जितनी मर्जी बड़ी बनाना चाहें हम लोग बना सकते हैं, वो तो अपने ऊपर डिपेंड करता है हम लोग कितने वहाँ पर बॉक्सेस लगा रहे हैं। तो अभी इसको हटा देता हूँ मैं ये वाले ब्रिक को, इसके पीछे हमें यहाँ पर एक और होपर लगाना है। तो देखो भाई इस तरीके से मैंने इस साइड पर बना लिया है। मेरे हिसाब से इतनी स्टोरेज बहुत है, मुझे तो एक्सपी से मतलब है, गोल्ड से भी मतलब है, बट शुरू शुरू के लिए, बाद में उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होने वाला। बट हाँ मैं करूँगा उससे अपना कासल गोल्ड का कर डालेंगे, क्या दिक्कत है। अभी यहाँ पर भी गाइस हम लोग सेम ऐसी बनाते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल स्टोरेज सिस्टम की चारों साइड कंप्लीट हो चुकी है और हर एक साइड पर गाइस मैंने डबल चेस्ट लगाई है विद हॉपर्स। अब सारा का सारा गोल्ड इसी के अंदर स्टोर होने वाला है। और अब बारी है सबसे मुश्किल काम की। ये काम वैसे मुश्किल नहीं है, बट हाँ इसमें टाइम बहुत ज्यादा लगने वाला है, क्योंकि काफी ज्यादा बड़ा हमें एक प्लेटफॉर्म, एक स्पॉन एरिया बनाना पड़ेगा जहां पर वो सारे के सारे मॉब्स स्पॉन होंगे। तो जैसा कि मैंने बताया था, जितना हम लोग उस एरिया को बड़ा बनाएंगे उतनी ज्यादा हमारी एक्सपी बढ़ेगी, उतना गोल्ड मिलेगा। तो ऊपर जाने से पहले ना गाइस मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर ये जितना भी सामान है ना इन सभी को अपने साथ लेकर चलने वाला हूँ। तो जो खाली है ना उसके अंदर पहले हम लोग ये डाल देते हैं, मतलब कि अभी हमें बार बार नीचे नहीं आना पड़ेगा। अभी बहुत ज्यादा आप लोग सोच रहे हो कि इतना सारा स्टोन ब्रिक्स लेकर आया था, अभी तक यूज तो हुआ नहीं है, तो अब होने वाला है भाई सब दबा के यूज। इसको पहले तोड़ के गाइस मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, एक दो, और इसको इससे नहीं तोड़ना भाई, इसको तोड़ने के लिए सिल्क टच वाली पिकैक्स, इसके अंदर भी वैसे काफ़ी सामान है। तो ये हो जाएगा अपना तीसरा आइटम। तो एंडर चेस्ट भी मैंने कलेक्ट कर लिया है और अभी मेरे को कलेक्ट करना है ये वाला शलकर बॉक्स, फिर ये वाला शलकर बॉक्स। तो लेट्स गो गाइस, सारा सामान हमने कलेक्ट कर लिया है। इन सभी डर्ट को भी गाइस मैं रिमूव कर देता हूँ और इसे मैं कलेक्ट भी करने वाला हूँ, इसकी भी बहुत ज़्यादा जरूरत है। बस बाकी दो को भाड़ में जाए, इसको भी भाड़ में भेजो। ओके लेट्स गो गाइस, अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं ऊपर अपना मेन स्पॉन एरिया बनाने के लिए। और ऊपर जाने के लिए गाइस एक मिनट यार, डर्ट है ना ये रही। तो चलो गाइस अभी फटाफट से हम लोग जंप मार के चलते हैं सीधा ऊपर की तरफ में। और ये जो नीचे वाली डर्ट है ये गाइस मैं सारी की सारी हटाने वाला हूँ, ठीक है। वो वाली नहीं हटेगी शायद से, वो, वो उसको हम बाद में हटा देंगे यार, अभी उतनी भी कोई जरूरी मतलब कि जल्दबाजी नहीं है। पहले हम लोग जल्दी से यहाँ से नीचे उतरते हैं। और गाइस देखो अभी सीन कुछ ऐसा है कि ये जो चीज़ है ना उसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, तो मैं आपको फुल स्पीड में दिखाने वाला हूँ ये कैसे बनेगी। तो सबसे पहले हमें ना काफ़ी सारे ग्लासेस चाहिए और ये जितना भी सामान है ना इसको मैं पहले ना यहाँ पर किसी एक जगह पर रख देता हूँ, जैसे कि ये अपना एंडर चेस्ट और साथ में जितने भी शलकर बॉक्स है उन सभी चीज़ों को, तो इसको हम लोग रख देते हैं यहाँ पर। इसके बगल में ये शलकर बॉक्स, फिर शलकर बॉक्स, इसके भी लेफ्ट साइड में शलकर बॉक्स और इधर भी शलकर बॉक्स। तो सबसे पहले गाइस हमें काफी सारे स्टोन्स तो चाहिए ही, बट उससे पहले हमें चाहिए होंगे काफी सारे ग्लास जो कि इसके अंदर है। तो अभी सीन देखो गाइस कुछ ऐसा है कि ये जो सेंटर वाला एरिया है ना इसके फ्रंट से मुझे बनाना शुरू करना है। यहाँ से एकदम स्ट्रेट मेरे को पहले ट्वेंटी ग्लास ब्लॉक्स लगाने हैं, ठीक है। तो एकदम स्ट्रेट है, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty. तो चलो अभी फिलहाल मैंने इधर ट्वेंटी ग्लास ब्लॉक्स लगा दिए हैं। अब इस ट्वेंटी ग्लास ब्लॉक्स के आगे मुझे एट ब्लॉक्स लगाने हैं नॉर्मल स्टोन ब्रिक्स के। तो एक दो three four five six seven eight. चलो एट ब्लॉक्स यहाँ पर अपने लग चुके हैं। तो अब मुझे लगाने हैं टोटल पांच स्टोन ब्रिक्स। अब वो चाहे लेफ्ट साइड में लगाओ चाहे राइट साइड में लगाओ, क्योंकि अभी नहीं लगाएंगे तो भैया देखो बाद में तो लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि गाइज ये ना एक पूरा सर्कल बेस बनने वाला है, तो हम लोग पूरा गोल घूमकर वापस यहीं पर आकर इसे जोड़ने वाले हैं। तो पहले इधर लगाते हैं वन टू थ्री फोर फाइव। अब जैसे फाइव ब्लॉक यहाँ पर हो गई है, बस ये काउंट में रहने चाहिए, ठीक है। तो जैसे एक बारी मैं इसे काउंट कर लेता हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव, पीछे से काउंट हो जाए। अब बस यहाँ पर हमें लगाने हैं फोर ब्रिक्स, तो ये फाइव का ही पार्ट है, ये होगा फोर का, वन टू थ्री फोर। अब ये फोर हो गए। अब हमें यहाँ पर लगाने का है थ्री, तो वन टू और ये हो गया थ्री। अब थ्री के भी हम लोग नहीं, ये थ्री काउंट होंगे उधर से, एक दो तीन, बस इतना याद रखना है, इधर से काउंट हो जाने चाहिए। अब यहाँ पर दोबारा से थ्री लगेंगे, नहीं सॉरी टू लगेंगे थ्री टाइम्स, तो यहाँ पर वन टू, फिर दोबारा से वन टू, फिर कुछ उसी तरीके से दोबारा वन टू, देन एक बार इधर लगेगा वन, सिंगल वन। और अब इसके बाद लगने वाले हैं जिगजैग ब्लॉक, तो वन मतलब ऐसे कुछ आठ लगेंगे, टू दोबारा से थ्री फोर, आठ लगाने हैं ऐसे, फाइव सिक्स सेवन एट। तो चलो गाइस अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने टोटल एट जिगजैग ब्लॉक भी लगा दिए हैं और आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि बिल्कुल सर्कल वाली लुक आ रही है। तो अभी सेम टू सेम इसी तरीके से ना गाइस हमें मतलब कि ना पहले आउटर लाइन में कर देता हूँ, उसके बाद जो इनर एरिया होगा ना उसको हम लोग पूरा फिल कर देंगे। और वो देखो सामने की तरफ में मॉब्स स्पॉन होना स्टार्ट भी हो गया वहाँ पर, तो उनकी स्पॉनिंग में वहाँ पर किसी ना किसी तरीके से रोक दूंगा, कोई ना कोई जुगाड़ तो हो गई। बट अगर स्पॉन हो भी जा रहे हैं अपनी कोई दिक्कत की बात नहीं, जितने ज़्यादा स्पॉन होंगे अपना उतना फायदा है। तो अभी मेरे को इधर चार ब्लॉक लगाने हैं, तो वन टू थ्री और ये हो गया फोर। और अब मुझे यहाँ पर दोबारा से फोर ब्लॉक्स लगाने हैं, फिर उसके बाद टू टू ब्लॉक्स लगाने हैं थ्री टाइम्स, तो वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर को एक और आगे लगाना पड़ेगा। अब सिर्फ डबल डबल लगाने हैं, वन टू कुछ इस तरीके से, एंड यहाँ पर आगे फिर से वन, और ये लो भैया ये भी खत्म होना स्टार्ट हो गए। तो अभी दो टाइम ही हुआ है ना, वन टू वन टू। तो इतना कंप्लीट करने के बाद मुझे यहाँ पर एक जिगजैग पैटर्न देना पड़ेगा टोटल सिक्स ब्लॉक्स का। तो यहाँ तक मेरे टू ब्लॉक्स लगे थे, उसके बाद one two three four five, और ये लास्ट लगाना है हमें सिक्स का। तो चलो अपना इतना काम कंप्लीट हो चुका है। अब बस मुझे ना यहाँ पर पहले इनर एरिया को फिल करना पड़ेगा, बट इसको फिल करने से पहले ना गाइस मैं दूसरी साइड भी कंप्लीट कर लेता हूँ। और मैंने इस टाइम पर ना गोल्ड का कुछ भी पहन नहीं रखा है, तो ये जो मॉब्स है ना गाइस मेरे को मारने वाले हैं भाई, बहुत गलत वाला। और मारोगे क्या? नहीं ये वाले कुछ नहीं कहते, वो जो दूसरे वाले होते हैं वो मारते हैं, वो भी अभी स्पॉन होंगे, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि असली गोल्ड उन्हीं से मिलने वाला है। और देखो अभी प्लेटफॉर्म पूरा बना भी नहीं है और इन्होंने स्पॉन होना स्टार्ट कर दिया भाई, बहुत गलत सीन है। अभी तो भर के स्पॉन होने वाले हैं भाई, खतरनाक। तो एक दो तीन चार, और मैं ये क्या गलती कर रहा हूँ। तो अब मुझे यहाँ पर दोबारा से ट्वेंटी पहले ग्लास ब्लॉक्स लगाने, तो one two three four five twenty. तो चलो गाइस अभी फिलहाल यहाँ पर मैंने टोटल ट्वेंटी ग्लास ब्लॉक्स लगा दिए हैं। अब बस मुझे यहाँ पर इन सभी स्टोन ब्रिक्स को सेम टू सेम उसी तरीके से लगाना है। तो यहाँ पर पहले आठ मेरे को स्टोन ब्रिक्स लगाने, तो one two three four five six seven eight, ये एट हो गए। अब मेरे को इसके लेफ्ट साइड में लगाना है इस तरीके से, मतलब कि जैसे मैंने पहले लगाया था। तो यहाँ पर पहले टोटल पांच ब्लॉक्स लगेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद गाइस मुझे बस ये याद रखना है कि ये काउंट में रहना चाहिए, इसलिए हम लोग इसे नहीं नहीं ये शायद से थोड़ा गड़बड़ हो गया, एक minute, one two three four five, हाँ तो ये सिक्स काउंट हो जा रहा है ना, तो यानी ये गलत है, इसको मैं तोड़ देता हूँ। और यहाँ पर अब मेरे को लगाना है, तो टोटल अब चार होने चाहिए। तो वन टू थ्री फोर, अभी पहले काउंट कर लूँ, वन टू थ्री फोर, ये इधर हो रहे हैं। अब सेम टू सेम इधर मेरे को लगाना है, अब लगाना है थ्री, फिर three times two, one two and three, count हो गया, ठीक है। तो अब मेरे को थ्री टाइम्स टू लगाना है। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, मैं एकदम प्रॉपरली बनाता जा रहा था और एट द एंड देखो ये एकदम ना साथ में ही आकर एकदम बढ़िया तरीके से कनेक्ट तो हो चुका है। लेकिन आप लोग ना एक बारी उस तरफ में ध्यान दो, कितने सारे मॉब्स भाई यहाँ पर स्पॉन होना स्टार्ट हो गया। ओ भाई बहुत ज़्यादा गलत सीन होने वाला है भाई, जब ये पूरा बन जाएगा ना तो ये बहुत तगड़ा काम करने वाला है, मेरे को तो ऐसा लग रहा है। अभी जल्दी से गाइस हम लोग ये वाली साइड भी कंप्लीट करते हैं। तो हमें इधर लगाने थे टोटल फोर ब्लॉक्स, तो वन टू थ्री फोर। अब उसके बाद हमें यहाँ पर दोबारा से फोर ब्लॉक्स लगाने, तो वन टू थ्री फोर। अब टू टू ब्लॉक्स लगाने हैं थ्री टाइम पर, तो वन टू, देन उसके बाद वन टू, फिर दोबारा से वन टू, फिर दोबारा से वन टू, और लो गाइस ये भी पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी ना गाइस जल्दी से हम लोग बस इसका इनर एरिया जो है फिल कर देते हैं। और कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, इलाइट्रा है, बच जाऊंगा बच जाऊंगा, बहुत प्यार से बचूंगा भाई। इलाइट्रा ना होता तो अभी मैं मरने वाला था। तो ये चीज़ का तो भैया रिस्क बहुत ज़्यादा है। और आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो भाई अपना फार्म अभी तक आप लोग को लग रहा होगा भाई कितना छोटा सा फार्म है भाई, क्या ही चीज़ है, बट अभी जो इसकी लुक आने वाली है वो बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल है। पहले ऊपर चलता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ।
इनर एरिया फिल करने हैं। अभी तो बस मैंने एक क्वाड्रेंट मैंने आपको बस बनाकर दिखाया है, अभी इसका पूरा सर्कल मेरे को कंप्लीट करना है और कुछ इस टाइप की मेरे को टोटल यहाँ पर चार लेयर बनानी है। तो भाई सच्ची में बहुत ज़्यादा इसके अंदर हालत ख़राब होने वाली है भाई, सही बता रहा हूँ, मतलब कि काफ़ी मुश्किल काम ये हो सकता है, बट कोई दिक्कत की बात नहीं भाई, मुश्किलों से भागना नहीं चाहिए, तो उसका सामना करना चाहिए। वैसे इसमें अपना ही फायदा है भाई। वन टू थ्री फोर फाइव। तो चलो गाइस अभी फिलहाल मैं वापस से ऊपर आ चुका हूँ। जल्दी से हम लोग चल के ना इसका इनर एरिया पूरा का पूरा फिल कर देते हैं। और गाइस अभी ना एक गड़बड़ हो चुकी है, वो खतरनाक वाला भी पिगलिन यहाँ पर स्पॉन हो चुका है। अगर इसने मेरे को देख लिया और मैंने अभी गोल्ड के कपड़े भी नहीं पहने हुए हैं तो ये मेरे को बहुत गंदी तरह मारने वाला है यार। मेरे को भी समझ नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए। मैं सोच रहा हूँ कि अपना गेम ना ईजी कर लूँ, फिर ये थोड़ी देर के लिए स्पॉन। ओ एक सेकेंड, ये यहाँ पर कैसे चिकन भाई नेदर में, भाई ये क्या हो रहा है? ये एक सेकेंड, मैं सच्ची में पहली बार देख रहा हूं ऐसा कि एक चिकन वो भी नेदर में। भाई आप लोगों ने ऐसा कभी देखा या फिर नहीं, मुझे कमेंट में जाकर जरूर बताना। अब देखो मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं अपने कासल में वापस जाऊं वहां से गोल्ड लेकर आऊं, या फिर मैं डर डर के इनसे मतलब छुप छुप के लगाऊं, क्योंकि अगर मैंने इस पर एक पे भी अटैक कर दिया ना, ये सारे के सारे मेरे को बहुत गंदी तरह मारने वाले हैं। और ये जो आप एरिया देख पा रहे हो ना, इसके बीच में भी मेरे को ग्लास लगाना है, तो जब ये हो जाएगा ना तो यहाँ पर तो भाई बहुत ज़्यादा स्पॉन होने वाले हैं। चलो यार गोल्ड लेकर ही आ जाता हूँ पहले। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने गोल्डन बूट्स पहन लिए और मैं वापस से आ चुका हूँ सीधा अपने गोल्डन फार्म पे। और फटाफट से गाइस अभी ना हम लोग इस एरिया को फिल करना स्टार्ट कर देते हैं। भाई मेरी तो हालत खराब हो रही है इसे देख के, पता नहीं कितना ज़्यादा टाइम लगने वाला है इसे पूरा का पूरा कंप्लीट करने में। वैसे नहीं यार ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, फर्स्ट लेयर में टाइम लगेगा, उसके बाद अपना भी हाथ एकदम फुल स्पीड में बैठ जाएगा और हम लोग भी धड़ाधड़ से इसे कंप्लीट करेंगे। और गाइस यार मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि ये जो बंदा है मेरे को मारने के लिए आ रहा है, प्लीज मारियो मत भाई। भाई भाई ये मार नहीं रहा भाई, सच्ची में इसने मेरे को एक बार को तो यार डरा ही दिया था। और भाई अभी मेरे को सच्ची में और भी ज़्यादा डर लगने लग गया है क्योंकि यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा स्पॉन हो गए हैं। वैसे हाँ जब तक मैंने गोल्डन बूट्स पहन रखे हैं ना, ये लोग मेरे को नहीं मारने वाले। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने एक क्वाड्रेंट तो पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है। वैसे यार उतना भी ज्यादा टाइम नहीं लगा इसको बनाने में। और ये घास कहाँ से आ गई? हेलो इसको क्या दिक्कत हो रही है? ओ भाई भाई इस जगह को मत तोड़ दियो प्लीज यार। ये आई कहाँ से यार, मेरे को तो यही नहीं समझ आ रहा। मेरे पास वो भी नहीं है, मैं इसे कैसे मारूं भाई, कुछ भी नहीं है स्वॉर्ड वगैरह। रुक जाओ, इससे जाएगा क्या वापस? ओ भाई वैसे अच्छी बात है टूट ही नहीं रहा, रुक जा चल तेरी। ओहो हेलो इधर आइयो, भाग। ओ गया वापस गया, इसको भगाना पड़ेगा भाई, ये तो बहुत ज्यादा मुश्किल होता जा रहा है। पड़ी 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 इसके, चल निकल भाई साहब। <laughs> गास्ट भी स्पॉन होने लग गए भाई इधर, ये क्या हो रहा है भाई, ये तो मुश्किल हो जाएगा यार इस तरीके से बनाना। बट कोई नहीं, इसका भी कोई ना कोई जुगाड़ होगा यार। मतलब कि जब ये एक बार कंप्लीट हो जाएगा ना तो मैं इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं होने वाली। अभी फिलहाल ये जो मेन एरिया ना, यहाँ पर हम लोग ग्लासेस भी लगाते हैं भाई। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने ग्लास का भी पूरा का पूरा बेस बना लिया स्क्वाड्रेंट का। और फाइनली गाइस कुछ इसी तरीके से भी हमें चारों तरफ बनाना है, मतलब कि एक साइड तो होगी, बाकी तीन साइड पर भी सेम ऐसे बनाना है। और इसी चीज़ की अभी मेरे को टोटल पूरी चार लेयर बनानी है, मतलब एक तो कंप्लीट हो, एक कहाँ यार, अभी तो उसका भी वन बाय फोर हुआ है। बट सच्ची में बहुत ज़्यादा मॉब्स इधर स्पॉन हो रहे हैं। अगर ये पूरा बन गया ना भाई, कसम से अभी तक का सबसे बेस्ट XP FARM होने वाला है मेरे लिए तो भाई। मतलब मुझे नहीं लगता अगर ये पूरा कंप्लीट हो गया तो इससे बेस्ट कुछ भी होगा। वैसे लगता क्यों नहीं है भाई, ये हंड्रेड परसेंट में से पूरा कंप्लीट करके ही रहूंगा। तो चलो गाइस फाइनली पूरा का पूरा आधा घंटा लगाने के बाद मैंने अपने गोल्ड बेस की फर्स्ट लेयर को ऑलमोस्ट पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है। बस चार पांच ब्लॉक और लगाने हैं और फाइनली अपना काम जो है डन हो चुका है। अब कुछ इसी टाइप की मेरे को तीन लेयर और बनानी है। और यार सच्ची में ये जो लेयर है ना बिल्कुल परफेक्ट बनी है, मतलब कि अगर आप एकदम इसे टॉप व्यू से देखोगे ना तो आपको एकदम पूरी सर्कल दिखने वाली है। तो चलो यार अभी ना आगे का काम भी हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो अभी ना सीन क्या है देखो, जैसे कि यहाँ पर एंडरमैन स्पॉन हो रहे हैं। तो गाइस देखो अभी ना फिलहाल मैं चाहता हूं कि यहाँ पर एंडरमैन और वो जो स्क्वायर से नहीं होते स्लाइम जैसे जंप मारते रहते हैं, तो ये दोनों यहाँ पर ना स्पॉन हो, क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ पिगलिन्स चाहिए, क्योंकि इन्हीं से हमें गोल्ड मिलता है। तो इनकी स्पॉनिंग रोकने के लिए ना गाइस हमें यहाँ पर एक और लेयर बनानी पड़ेगी। और वो कैसे, पहले हमें यहाँ पर ना दो लेयर ऊपर जाना है और जो तीसरी लेयर है ना सेम इसके आगे ऐसे ब्लॉक बनाना है। मतलब अब जो अगली लेयर बनने वाली है ना वो बिल्कुल सेम बनेगी, बस एक ब्लॉक हमें आगे रहना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो ना, बस एक एक ब्लॉक हमें आगे लगाते जाना है, फिर उसके बाद नीचे वाले तरीके से इसको भी हमें पूरा कंप्लीट कर देना है। बस हाँ ध्यान इसी चीज का रखना है कि ये इस वाली लेयर से एक ब्लॉक आगे रहे। और कुछ इसी तरीके से हमें बाकी दो लेयर भी बनानी है। फिलहाल जल्दी से हम लोग इसे कंप्लीट करते हैं। और वो देखो वो सामने की तरफ में स्पॉन हो रखा है ना, तो जब ये सारी लेयर कंप्लीट हो जाएगी ना तो एंडरमैन और वो जो रेड वाले हैं वो स्पॉन होना बंद कर देंगे। तो उसके अंदर बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है। चलो यार जल्दी जल्दी से मैं इसे कंप्लीट करता हूँ। पता नहीं यार मेरे को तो लग रहा है अगला दिन ही हो जाएगा इसे करते करते। ओ भाई साहब फाइनली गाइस पूरे के पूरे दो घंटे तक मजदूरी करने के बाद मैंने अपने गोल्ड बेस के लिए चार लेयर्स का स्पॉनिंग एरिया बना दिया है। और गाइस ये जो फिफ्थ लेयर है ना ये मैंने ग्लास ब्लॉक की बनाई है। अगर ये लेयर हम लोग यहाँ पर नहीं बनाएंगे तो वो जो रेड वाले नहीं होते स्लाइम के भाई नेदर में, वो भी यहाँ पर स्पॉन हो जाएंगे। तो आप लोग को पता होगा ग्लास के ऊपर कुछ स्पॉन होता नहीं है, ब्रिक्स के ऊपर स्पॉन होंगे तो उन्हीं की स्पॉनिंग रोकने के लिए यहाँ पर एक ग्लास लेयर बना दिया। बस दो दो का गैप रखना है ताकि वो स्पॉन ना हो पाए, और अगर तीन का गैप रख दोगे तो भाई वो स्पॉन हो जाएंगे। अभी फिलहाल जल्दी से हम लोग अपना सारा का सारा सामान कलेक्ट करते हैं, क्योंकि अभी मेरे को किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। ग्लास की कमी पड़ गई थी, मैं दोबारा से जाके बना कर ले आया। और अभी ना मैं थोड़ा बहुत खाना भी अपने साथ ले आया हूँ। अभी बस छोटा मोटा काम रह गया है, जल्दी से उसे भी खत्म करते हैं। और गाइस फाइनली अपना फार्म जो है ऑलमोस्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब बस मेरे को ना यहाँ पर ट्रैप डोर लगाने हैं, और ट्रैप डोर मतलब कि ऊपर वाली जो लेयर है ना उसमें तो भाई पूरे में ही लगने वाले हैं। तो बस मेरे को कुछ इस तरीके से, अबे यार एक सेकंड भाई बड़ा मुश्किल सा हो रहा है तो, तो हाँ इसी तरीके से मेरे को इसे पूरे में प्लेस करना है। और ये मैंने गलत लगा दिया, इसको तोड़ना पड़ेगा। हाँ तो गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, बस मेरे को कुछ इस तरीके से ना ट्रैप डोर लगाते जाने हैं। जो ऊपर वाली लेयर है ना उसमें तो पूरे में लगने वाले हैं, बट जो नीचे वाली लेयर है उसके हमें बस कॉर्नर कॉर्नर में लगाने हैं। तो यहाँ पर एक भी ब्रिक है ना, मतलब कोई भी ब्रिक हमें यहाँ पर छोड़ना नहीं है, हर जगह ट्रैप डोर होने चाहिए। इससे क्या होगा कि वो जो मॉब्स है ना, मीन्स ये जो पिगलिन्स है, नीचे नहीं कूदेंगे। अगर हम लोग यहाँ पर ट्रैप डोर लगा देंगे ना तो उनको लगेगा ब्लॉक है और फिर वो लोग सीधा नीचे जाकर गिर जाएंगे। तो हमें ये लगाकर इन्हें बंद करना ही पड़ेगा। तो ओके गाइस, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, वहां से लेकर यहाँ तक मैंने कुछ इस तरीके से ट्रैप डोर लगा दिया है। अब जैसे दो ब्लॉक इस तरफ के हो गए, अब सेम टू सेम मेरे को ना इसके अपोजिट लगाने हैं ताकि शेप भी अच्छी खासी मेंटेन रहे, मतलब यार लुक भी तो अच्छी खासी होनी चाहिए ना। तो फटाफट से हम लोग यहाँ पर भी ट्रैप डोर लगाते हैं। और अभी इसके अंदर ना एक चीज़ और करनी है, मतलब कहीं कहीं पर ना हमें डबल डबल ट्रैप डोर भी लगाने पड़ेंगे ताकि वो जो मतलब मतलब उनको नीचे कुदवाना है कुछ भी करके, तो इसलिए हमें उस तरीके से ट्रैप डोर लगाने हैं कि वो कहीं पर भी स्पॉन हो जाए। अगर हम लोग उन्हें मतलब ना नीचे जाकर हमें उन्हें परेशान करना है ताकि वो हमें मारने के लिए आए, और जब वो इन ट्रैप डोर के थ्रू नीचे कूद के हमें मारने के लिए आएंगे तो फिर वो उस ट्रैप में फंस जाएंगे और बहुत गंदी तरह मरने वाले हैं वो माइन कार्ट के अंदर घुस के। तो अभी इसको इस तरीके से लगाना है। और जो ये वाला ब्लॉक है ना गाइस, इसके आगे हमें ना एक डर्ट प्लेस करनी पड़ेगी, और डर्ट तो मेरे पास नहीं है फिलहाल के लिए। मैं ब्रिक्स, ओ भाई साहब ग्लास इतने सारे हैं, ग्लास वेस्ट करेंगे भाई। अभी मैंने ग्लास बहुत ज़्यादा बना लिए हैं, जो मेरी बाकी चेस्ट है ना उसके अंदर भी अभी ग्लास ही पड़े हुए हैं। पहले इसको खोलते हैं। तो इसके आगे हमें यहाँ पर इस तरीके से एक ट्रैप डोर लगाना है, इसको बंद करना है, इसको बंद करना है, और जो ये वाला ग्लास है इसको तोड़ देना है। तो कॉर्नर कॉर्नर वाली जो साइड है ना, मतलब कुछ कुछ साइड पर हमें इस तरीके से ट्रैप डोर लगाना है। अभी फिलहाल पहले ये साइड पूरी कंप्लीट करते हैं। तो चलो गाइस, अभी ना फिलहाल मैंने ऊपर वाली लेयर पर भी हर जगह ट्रैप डोर लगा दिया, और जैसे कि मैंने बताया था कि मैं इस वाले पार्ट पर एक एक ब्लॉक बस आगे करके लगाना है, तो मैंने वो भी कर दिया है। अभी फिलहाल जल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा नीचे वाले फ्लोर पर, मतलब नीचे वाली लेयर पर। और गाइस ये एक लास्ट लेयर ऐसी है जहां पर हमें ट्रैप डोर लगा रहे हैं। इसके बाद हमें ट्रैप डोर कहीं पर भी नहीं लगाने, अपना ऑलमोस्ट काम सारा कंप्लीट हो चुका है। तो इसमें भी गाइस हमें पूरे में नहीं लगाने, सिर्फ यहाँ पर जो दो दो ब्लॉक्स है ना यहाँ यहाँ लगाने हैं बस चार ट्रैप डोर। तो ये हो गए। अब सेम टू सेम मेरे को ऐसे इधर भी करने हैं और चारों साइड पर ये कर कर आना है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने चारों तरफ ट्रैप डोर भी लगा लिया है, और मैंने अपने शलकर बॉक्स से वो सामान भी निकाल लिया है, यानी कि चार माइन कार्ड भी निकाल लिया जो कि अभी अपने काम आने वाली है, और नेम टैग भी मेरे पास पहले से ही थे। तो अभी फटाफट से हम लोग इसको भी बंद करते हैं। और गाइस अभी ना जल्दी से हम लोग नीचे चलते हैं। तो एक बार आप लोग ना ध्यान से देख लो कि जो आ, मतलब कि टॉप की सेकंड लेयर है उस पर मैंने किस तरीके से यहाँ पर ट्रैप डोर लगाया है। तो जो बस मिड वाली साइड है ना उसमें चार चार ट्रैप डोर लगा दिया है। अभी फटाफट से गाइस हम लोग पहले यहाँ पर ये वाले स्टोन ब्रिक्स तोड़ते हैं। और गाइस कहीं कहीं पर ना वो जो खतरनाक वाले पिग नहीं होते वो भी यहाँ पर स्पॉन हो रहे हैं, क्योंकि उनकी भी हाइट ना दो ब्लॉक की होती है, तो वो यहाँ पर स्पॉन हो सकते हैं। मुझे नहीं पता उनकी स्पॉनिंग कैसे रोकेंगे, बट कोई दिक्कत की बात नहीं, शायद से उनको मारने पर भी कुछ ना कुछ कमाल की चीज़ ही मिलती होगी, शायद से पॉक चॉप मिलता है वो भी कुक्ड। ओके तो चलो अभी फिलहाल इतना काम कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस हमें क्या करना है कि ये जो डायगोनल है ना, मतलब कि एकदम ये वाला मेरे को एक बार ये चाहिए, ठीक है, एकदम यहाँ से ना मेरे को सीधा जाना है, एकदम सीधा सीधा, कोई भी बिल्कुल भी मुड़ना नहीं है। ओके तो ये यहाँ का सेंटर ब्लॉक है, तो मुझे ना मतलब सेंटर से मेरा मतलब मिड ब्लॉक है। अब इसके एकदम मिड में गाइस मेरे को यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये लगा, अरे नहीं नहीं यार इसको तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा, ग्लास लगाते हैं, ठीक है। तो गाइस मुझे ना ग्लास ब्लॉक लगा के बस तीन ब्लॉक दूर जाना है, तो एक और ये हो गया अपना दूसरा, दो और फिर ये हो गया अपना तीसरा, ठीक है। तो यहाँ पर भी गाइस हमें एक ग्लास ब्लॉक इधर ऐसे लगा देना है और ये जो बाकी ब्लॉक्स हैं अभी फिलहाल के लिए मैं इसे लगे रहने देता हूँ। तो अभी मेरे को ना गाइस यहाँ पर क्या करना है, एक ये जो ट्रैक है ना इसको बिछाना है। मुझे ना इनमें से किसी भी एक पिक को बस यहाँ पर लाना है और जब मैं इन पे अटैक करूंगा तो आपको पता होगा अगर मैं इनमें से किसी एक को मार दूंगा ना, अगर वो गुस्सा हो गया तो सारे के सारे मेरे ऊपर गुस्सा हो जाएंगे और मेरे को मारने के लिए हमेशा जब मैं वहां पर खड़े रहूंगा एक्सपी कलेक्ट करने के लिए वहां पर आते रहेंगे। मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग शायद से नहीं समझ पाए होंगे, बट कोई दिक्कत की बात नहीं, मैं हूं ना समझाने के लिए, अभी इजीली आप लोग समझ जाओगे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैंने ना वहां तक जाने का रास्ता बना दिया है। इसके ऊपर गाइस हम लोग एक माइन कार्ट रखते हैं और इनमें से किसी को ना बस इसमें बैठा के उधर धक्का मारना है। बैठ जा भाई, उस पर बैठ जा, जल्दी जल्दी जल्दी, टाइम नहीं है यार, जल्दी कर भाई। अबे यार जल्दी बैठ जा यार, अभी बैठ ही नहीं रहे, एक मिनट रुक जाओ, बैठेंगे ऐसे कैसे नहीं बैठेंगे, थोड़ा सा ओ पीछे तो मत कर, इधर रुक एक सेकंड गाइस, मेरे पास ना एक मस्त आइडिया है। माइन कार्ट को ना कहीं पर भी ऐसे जो फालतू की रेल है ना उसको ऐसे रख के माइन कार्ट, ओ, ओ ये देखो गाइस ये बैठ गया, चल चल, अबे उधर नहीं उधर नहीं, पटरी पे पटरी पे, हाँ चलो अब बस आगे मत चले जाइयो। ओके तो एकदम परफेक्टली वहां तक जा चुका है। बस अभी गाइस ये जो है ना मेरे को इसे तोड़ना है और इसको माइन कार्ट से उतार कर इसे नेम टैग देना है, ठीक है। और पहले ना गाइस ये वाले जो ब्लॉक है ना मैं ये तोड़ देता हूँ ताकि ये ना अब उस जगह से वापस ना आ पाए, ठीक है। अभी ये वहां पर फंस चुका है। अब पहले सारी माइन कार्ट तोड़ के ना मैं माइन कार्ट नहीं यार सॉरी रेल, तो जो मैं एक आध वर्ड गलत बोल दे रहा हूँ उसके लिए रेले सॉरी भाई, भी मैं बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में हूँ क्योंकि इसको बनाते बनाते भाई बहुत टाइम लग गया है। अभी इसको तोड़ो इसको तोड़ो, ओ वो नीचे गया, चलो कोई नहीं। इसको गाइस मेरे को भी इस माइन कार्ट को हटा देना बस। थ्री टू, यार अभी मेरे पे एक्स होती ना ये एक बार, ओके गया, इससे भी हट गया। ओके तो अभी बस मेरे को इसे एक नेम टैग देना है पी वन ताकि ये डिस्पोन ना हो। चलो इसको नेम टैग दे दिया, मतलब नेम टैग दे दिया। अब सेम टू सेम चारों साइड हमें यही चीज करनी है। एक साइड अपना ये हो चुका है, अभी वहां से कभी हटेगा नहीं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यही चीज जल्दी से हम लोग दूसरी साइड पर भी कर देते हैं, मतलब जो बाकी तीन कॉर्नर्स हैं उस पर भी। तो बस पहले मेरे को ना पहले यहाँ पर मिड एरिया देखना है। तो ये हो गया अपना मिडल ब्लॉक। अब फटाफट से गाइस मेरे को यहाँ से एकदम डायगनली आगे जाते जाना है, जाते जाना है, जाते जाना है, जाते जाना है और इनमें से कोई एक सेंटर होगा। वैसे इतना भी कोई फर्क नहीं पड़ता सेंटर हो या ना हो। अब बस मेरे को यहाँ पर आगे लगाना है, एक दो तीन चार, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ये हो गया ना थर्ड ब्लॉक, वन टू और ये थर्ड, ठीक है। तो एकदम परफेक्ट है। अभी इसको लगे रहने देते हैं क्योंकि अभी यहाँ पर हमें पहले ना ट्रैक बिछाना है। तो ये अपना इस तरीके से कुछ ट्रैक हो जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग दोबारा से वैसे जैसे पहले माइन कार्ट रखी थी सेम टू सेम दोबारा से माइन कार्ट रखते हैं। चल भाई जल्दी जल्दी जल्दी, टाइम नहीं है इतना मेरे पे। ओ भाई पहले ही भेज दिया इसको। ओ, ओ एक सेकंड उधर चल तू, हाँ ठीक है। तो अभी फिलहाल ना गाइस मैं इधर काफी सारी माइन कार्ट रख देता हूँ जितनी भी है मेरे पास, इनमें से किसी पर भी आकर बैठ जाए अपना काम हो जाएगा। तो ये भी रख देता हूँ इधर, ये भी रख देता हूँ इधर। जल्दी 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 बैठो भाई, टाइम नहीं है। ओके तो चलो ये वाला बंदा बैठ गया ना। अब हमें क्या करना है, इसको तोड़ना है। ओ भाई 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 ये पिकेक्स बहुत तेज काम कर रही है। तो गाइस देखो मैं इतना ज़्यादा ध्यान से इसलिए काम कर रहा हूँ क्योंकि अगर मैंने हल्की सी भी गड़बड़ कर दी ना और ये गया नीचे, अबे भाई भाई बच गया, मेरे को तो लग रहा था ये नीचे जाने वाला है। रुक जाओ, इसके लिए मेरे को पहले यार एक ब्लॉक इधर लगाना पड़ेगा और इसको थोड़ा सा ना उधर अ, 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 लग जाए यार प्लीज। ओके लग ही नहीं पा रहा है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने इधर एकदम परफेक्ट तरीके से काम कर दिया है। अब जो माइन कार्ट है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आकर रुक जाएगी। तो अभी बस इसे एक बार दोबारा से धक्का मारना है, मैं चलना जल्दी। ओके तो लेट्स गो। ये पटरी आप मतलब ट्रैक पर आ चुकी है जो, और रेल है अपनी, इसको यहाँ लगाया।
और फटाफट से गाइस ये जो जितनी भी रेल है ना इसको मैं तोड़ता हूँ और एक नीचे चली गई। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल अपना समझ लो पूरा काम डन हो चुका है। ये वाला जो ब्रिक है इसको मैं तोड़ देता हूँ, इसके अगल बगल के जितने भी ग्लास हैं सारे के सारे मैं तोड़ने वाला हूँ। इसको भी एक ही ब्लॉक पर छोड़ के इसे बस नेम टैग देना, अपना काम हो जाएगा। तो ओके गाइस सब कुछ एकदम डन हो चुका है। नेम टैग निकाला P2 और इसको नाम डालने से पहले हमें इसकी जो माइन कार्ट है ना ये हटानी पड़ेगी। तो साइड में क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, क्योंकि क्लिक हो गया तो भाई मेरे को क्लिक कर डालेंगे लोग पीछे से गंदी तरह। तो ये से मैंने हटा दिया और इसकी पटरी भी तो तोड़नी है। चलो ठीक है सब कुछ एकदम डन है। ले भाई नेम टैग P2। अभी गाइस जो बाकी दो कॉर्नर रह रहे हैं उस पर भी जल्दी से हम लोग कर देते हैं यही काम। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने चारों साइड तो इन पिगलिन्स को लगा दिया है और अभी ना फिलहाल मैं भागकर सीधा ऊपर वाले फ्लोर पर आ चुका हूँ, क्योंकि यार मैंने ना एक बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी। जब मैं आखिरी वाले की माइन कार्ड तोड़ रहा था ना तो मैंने उसके ऊपर भाई अटैक कर दिया और ये सारे के सारे मेरे पीछे बहुत बुरी तरह पड़ चुके हैं। अब बस मुझे ना एक बार अपने फार्म तक पहुंचना है, वरना यार ये मेरे को ना किसी भी कीमत पर छोड़ने नहीं वाले। तो एक काम करता हूँ मैं ना कुछ इस तरीके से अपने फार्म तक पहुंचता हूँ। भाई बहुत ज़्यादा गलत सीन है, अगर मैं गलती से नीचे गिर गया ना भाई कच्चा चबा जाएंगे ये लोग मेरे को। ओ भाई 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 रुक जाओ, पहले खाना खा कर ना गाइस अपनी हेल्थ फुल कर लेता हूँ। रुक जाओ भाई, किसी भी कीमत पे नीचे नहीं गिरना। नीचे आप लोग सीन देख पा रहे हो बहुत ज़्यादा शोर आ रहा है इस टाइम पर। तो चलो अभी फिलहाल मैंने खाना खा लिया है। धीरे धीरे गाइस हम लोग ना यहाँ से आगे बढ़ते हैं और साथ के साथ अभी मैं इसको भी तोड़ने वाला हूँ। भाई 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 वैसे एक मिनट, एक दो तीन, अभी जल्दी से ना गाइस साथ के साथ इसे भी तोड़ कर आना है, क्योंकि मैं अपने फार्म की लुक बिल्कुल ख़राब नहीं करना चाहता। और ये क्या हो रखा है भाई नीचे, हेलो भाई बहुत गंदी तरह मारने वाले हैं सारे के सारे मेरे को। मतलब ये जो दूसरे वाले हैं ना यार ये तो कुछ नहीं कह रहे, पर ये भाई साहब ये तो भाई साहब छोड़ेंगे नहीं मेरे को। फिलहाल धीरे धीरे से मैं इसे लगाकर पीछे लेकर चलता हूँ और ये सारे के सारे फार्म में जाकर गिरने लग गए। रुको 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 रुको, ओ, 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 एक सेकंड, मेरे को उनकी एक्सपी भी तो कलेक्ट करनी है, इसलिए मेरा वहाँ पर होना जरूरी है। तो अभी पहले एक ये तोड़ता हूँ, ये भी तोड़ा। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल मैं सारे के सारे ब्लॉक तोड़कर अपने फार्म तक पहुंच चुका हूँ। जल्दी से हम लोग यहाँ पर आकर खड़े होते हैं। और गाइस अभी देखो मेरी 40 एक्सपी है और अभी पता है आपको कि एक्सपी ना धीरे धीरे बढ़ती है 40 होने के बाद। अभी ये काफी सारे यहाँ पर आकर मर तो रहे हैं। और ओ एक सेकेंड, इसके अंदर ना गाइस एक छोटी सी गड़बड़ है, इसलिए मेरी एक्सपी बढ़े नहीं रही। और वो गड़बड़ को मेरे को ना पहले ठीक करना पड़ेगा। उसके लिए जो जितने भी ट्रैप डोर है ना गाइस मुझे इन्हें पहले बंद करना पड़ेगा। और वो गड़बड़ ये है कि ये जितने भी, ओ भाई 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 मेरे को लग रहा है ना पहले नेदर से चले जाना चाहिए थोड़ी देर के लिए। 41 एक्सपी हो गई है। अभी पता है आप लोग को एक्सपी धीरे बढ़ रही है क्योंकि ये जो स्टेयर्स है ना इसकी वजह से एक्सपी मेरे पास आ नहीं रही। मुझे इन स्टेयर्स की जगह इन स्लैब्स को लगाना है, बट अगर मैं इनको हटाऊंगा ना यहाँ से तो मतलब अगर इसे मैंने खोल दिया तो ये लोग मेरे तक पहुंच के मेरे को मार डालेंगे भाई, सही बता रहा हूँ। इसलिए गाइस पहले ना हम लोग यहाँ पर, ओ भाई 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 एक मिनट, पहले ना इन सबको मर जाने दो। यहाँ पर मैं एक ब्लॉक लगा देता हूँ थोड़ी देर के लिए ताकि ये लोग मेरे तक ना पहुँच पाए। अभी इस स्टेयर को मैं यहाँ से हटाता हूँ, मुझे यहाँ पर लगाना है स्लैब और इसके ऊपर हम लोग रख देते हैं कारपेट को।
और अब गाइस देखना यहाँ से एक्सपी आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब ये मरे, अब जैसे ही मरेंगे ना तो नीचे स्पेस रहेगा, एक्सपी मेरे पास आ जाएगी, ठीक है। तो ओके गाइस, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल मैंने चारों साइड पर इधर स्लैब्स लगा दिया है और अभी फिलहाल मेरी एक्सपी जो है 45 हो चुकी है भाई। ये सभी के सभी ना यहाँ पर आके गिर गिर के मरे जा रहे हैं और इनकी जो एक्सपी है वो मेरे को मिले ही जा रही है, मिले ही जा रही है अभी बहुत ज्यादा। मुझे पता है क्या लग रहा है, इसके अंदर ना कोई छोटी मोटी मिस्टेक है, वरना एक्सपी और भी ज्यादा तेज बढ़नी चाहिए, क्योंकि काफी सारे बंदे मर रहे हैं बट एक्सपी थोड़ी कम मिल रही है। तो गाइस देखो बिना फिलहाल सीन पता है क्या है, ये जो फार्म है ना ये एक एएफके फार्म भी है और नॉर्मल चलने वाला फार्म भी है। बट ओ तू यहाँ कैसे आ गया? तो गाइस यार देखो मैं ना सही बता रहा हूँ, अगर मैं सिर्फ 10 मिनट यहाँ पर खड़ा हो गया ना तो मेरी एक्सपी सीधा 150 हो जाएगी, क्योंकि भाई 38 से पूरी 50 पहुंचने में बिल्कुल टाइम ही नहीं लगा। और ये 50 से 51 भी देखो कितनी तेज पहुंचने वाले हैं। मुझे बस कुछ नहीं करना है, यहाँ पर ये जो बंदे हैं ना इनको मारना है। और ये एक एएफके फार्म भी है और नॉर्मल चलने वाला फार्म भी है। मतलब कुछ कुछ ये वाले जो दूसरे वाले पिगलिन्स नहीं होते जो मतलब बेशन रेमिनेंट में होते हैं, वो वाले पिगलिन्स ना मेरे को मारने के लिए नहीं आ रहे, उनको पहले मुझे ऐसे अटैक करना पड़ता है, फिर वो सारे भागते हुए आते हैं, तो फिर और तेज तेज एक्सपी मिलती है। देखो 51 हो गई है। एक बारी ना गाइस एक काम करते हैं, जीरो एक्सपी कर कर लाते हैं, उसके बाद देखते हैं कितनी तेज बढ़ती है और कितना टाइम लगता है। तो अभी ना फिलहाल मुझे पहले नीचे जाना पड़ेगा। फटाफट से गाइस हम लोग ना यहाँ से नीचे चलते हैं और देखते हैं आखिरकार गोल्ड भी कितना इकट्ठा हो गया। मतलब हर चीज हमें चेक करनी पड़ेगी। ओ भाई साहब 5 गोल्ड इंगट इस वाले चेस्ट में और कितनी सारी गोल्डन स्वॉर्ड है। अगर इस गोल्डन स्वॉर्ड को हम लोग फर्नेस में स्मेल्ट कर देंगे तो उसके बाद इससे भी हमें काफी सारा गोल्ड मिल जाएगा। 64 गोल्डन नगेट्स हैं, इसके अंदर भी एक गोल्डन इंगट, 49 गोल्डन नगेट्स भाई इतनी जल्दी, भाई ये बहुत तगड़ा फार्म है। 64 गोल्डन नगेट, 3 इंगट्स एंड इसके अंदर दो, भाई साहब बहुत ज्यादा गोल्ड मिलने वाला है इससे। अभी ना फिलहाल गाइस जल्दी से ना हम लोग पहले ना अपने पोर्टल में वापस चलते हैं, मतलब कि अपने वर्ल्ड में वापस चलते हैं। मैं अपनी एक्सपी ना जीरो कर कर आता हूँ। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं अपने वर्ल्ड में वापस आ चुका हूँ और गाइस पीछे की तरफ में जो अपना गोल्ड फार्म है ना उसका मैंने एक ग्रिंड स्टोन तोड़ दिया था, तो वो मैंने वापस से लगा दिया। अभी फिलहाल ना जल्दी से हम लोग पहले अंदर चलते हैं और अभी मेरे को थोड़े बहुत रॉकेट्स कलेक्ट करने हैं वहां पर वापस जाने के लिए और अपनी एक्सपी जीरो करनी है किसी ना किसी तरीके से। तो यहाँ पर एनविल है और एक्सपी जीरो करने के लिए मेरे पास ये सबसे मस्त आइडिया है। हम लोग एक आयरन पिकेक्स बनाते हैं, मतलब कि ना कुछ ना कुछ ट्रेडिंग करके हम लोग अपनी एक्सपी एकदम कम करके ही जाने वाले हैं, ठीक है। पहले यहाँ पर इसे रखता हूँ, इससे हमें काफी सारा आयरन मिलेगा। इस आयरन से मैं काफी सारे मतलब जो टूल्स है ना फालतू में रिपेयर करने वाला हूँ, मतलब ये अपने आगे भी चल के काम आएंगे। तो कैसे देखो अपने पास एक क्रॉसबो है, इसके अंदर हम लोग मेंडिंग लगवा देते हैं भाई, कुछ ना कुछ तो रिपेयर हो ही गई। और साथ में एनविल ही टूट गया, वाह अभी 37 एक्सपी हुई है। कहाँ पहले हम लोग एक्सपी बढ़ाना के लिए पीछे भागते थे और अभी एक्सपी कम नहीं हो रही है। तो यहाँ पर अपने पास काफी सारी बुक्स हैं, सभी को मैं कलेक्ट करता हूँ। अनब्रेकिंग वगैरह ये कहीं ना कहीं तो इसे लगा ही देंगे। अपने पास एक डायमंड पिकेक्स है, इसके अंदर भी गाइस मैं अनब्रेकिंग लगवा देता हूँ। भाई मैं सही बता रहा हूँ, वेस्ट कर रहा हूँ इस टाइम पर मैं अपनी एक्सपी। एक ये एफिशिएंसी 4 की पिकेक्स है, इसके अंदर भी हम लोग कुछ ना कुछ लगवा देते हैं, इसके अंदर भी अनब्रेकिंग लगवा देते हैं। भाई अंधी पड़ी हुई है अनब्रेकिंग। और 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 क्या क्या है मेरे पास, हाँ एक है, ओ भाई साहब इसके अंदर तो बहुत कुछ ऑटोमेटिकली मतलब पहले से ही लगा हुआ है। एक ये अपनी मेन पिकेक्स है, इसके अंदर देखते हैं अगर कुछ लग पाए तो बढ़िया रहेगा।
फायर प्रोटेक्शन नहीं लगेगा। अच्छा तीन इसके अंदर, ओके टू एक्सपेंसिव लिख कर आ गया, शायद से अब इसके अंदर कुछ भी नहीं लगेगा। ओके ये कुछ भी नहीं लगेगा इसमें। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल बहुत ड्रामा हो गया, मुझे नहीं लगता इस तरीके से मेरी एक्सपी ना जल्दी कम होने वाली है। एक काम करते हैं, सारा का सारा सामान ना गाइस हम लोग इसके अंदर स्टोर करवा देते हैं और सीधा जाकर ना एक बारी मर जाते हैं, वही ज्यादा बेटर रहेगा। सीधा एक्सपी अपनी जीरो हो जाएगी। और हाँ मेरे को अपनी एक्सपी वापस कलेक्ट नहीं करनी है, वरना वापस से वो सेवन हो जाएगी। कुछ उत्तरी भैंस की, सारा का सारा सामान तो ऊपर पड़ा हुआ है अभी। रुक जाओ, पहले इन सभी सामान को मेरे को यहाँ से निकालना है और फटाफट से इसके अंदर स्टोर कराना है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जल्दी से चलकर हम लोग मर जाते हैं। और मरने के लिए सबसे बेस्ट जगह पता है क्या है? ये देखो, ये ये अपना थ्रोन, इससे बेस्ट कुछ भी नहीं है भाई मरने के लिए। ये कहीं पर भी मरना हो सीधा यहाँ आके खड़े हो जाओ, ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। और अब अपनी एक्सपी सीधा जीरो होने वाली है। ओके तो एक्सपी ही हट गई, जीरो भी नहीं है। अभी जल्दी से चलकर ना काम का सामान कलेक्ट करते हैं और फटाफट से चलते हैं हम लोग सीधा नेदर के लिए। भाई मैं सोच रहा था कि एन्चेंटिंग वगैरह करेंगे, अपना काम भी हो जाएगा, साथ ही एक्सपी मिल जाएगी, बट ऐसा होना ही तो नहीं है। स्वॉर्ड वर्ड ले लेता हूँ और पीछे से स्पाइडर ओके नहीं आ रही, ठीक है। तो मेरे को भी थोड़ा सा ये चाहिए और थोड़े से अपने डायमंड वायमंड के आर्मर सारे उठा लेता हूँ यार। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल जो जो काम का सामान है वो मैंने सारा का सारा ले लिया है और साथ ही कुछ एंडर पर्ल भी ले लिया है ताकि मैं नेदर के रूफ पर जा पाऊं टेलीपोर्ट होके। तो अभी फटाफट से गाइस हम लोग चलते हैं सीधा अपने गोल्ड प्लस एक्सपी फार्म पर और उसका टेस्ट लेते हैं और देखते हैं कि आखिरकार कितनी देर में। और एक सेकंड, ये पीछे कौन था? अबे ये यहाँ तो तुम्हारी यहाँ कैसे आ रहे हो तुम पोर्टल पार करके? चलो कोई नहीं यार, ये कभी कभार आ जाते हैं एक आध। अभी फटाफट से गाइस हम लोग चलते हैं पोर्टल पे और देखते हैं आखिरकार अब क्या होने वाला है, हमें कितनी एक्सपी उससे मिलती है, कितनी देर में मिलती है और अगर गोल्ड मिलता है तो कितना मिलता है। तो अभी फिलहाल जल्दी से मेरे को यहाँ से ऊपर जाना पड़ेगा। लास्ट टाइम मैं यहीं से गया था, तो अभी फटाफट से इसको हम लोग तोड़ते हैं और जल्दी से गाइस चलते हैं यहाँ पर ऊपर। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल हम लोग सीधा नेदर रूफ पर पहुंच चुके हैं। जल्दी से हम लोग यहाँ पर दो ब्लॉक लगाते हैं और फटाफट से चलते हैं ऊपर। और एक ये मैं जंप क्यों नहीं मार पा रहा? अच्छा ये सर भिड़ रहा है ऊपर, तो ठीक है अभी मैंने यहाँ पर जंप मार लिया है। फटाफट से यहाँ पर चढ़ते हैं और एकदम कॉर्नर में डाल देते हैं एंडर पर्ल को। और इस बार तो भाई ओके, मेरे को लग रहा था इस बार ही मैं पूरा ही अटक चुका हूँ उसके बीच में। चलो कोई नहीं, बच कर आ गया। अबे यार एक तो एक कंस्ट्रक्शन का शोर आ रहा है गाइस, उसको थोड़ा सा इग्नोर मारना। बाकी अभी ये जो पिगलिन्स का शोर है ना ये बहुत गंदा आने वाला है। फिलहाल मैंने वॉल्यूम थोड़ी सी डाउन कर दिया है ताकि आपको अपने फोन का वॉल्यूम ना कम करना पड़ जाए, क्योंकि भाई मेरे भी कानों में दर्द हो जाएगा, वो इतनी तेज बोलते हैं। अभी फटाफट से गाइस मैं यहाँ तक पहुंच चुका हूँ एंडर पर्ल यूज करके। फटाफट से गाइस हम लोग चलते हैं सीधा ऊपर और देखते हैं भाई कितनी एक्सपी हमें मिलने वाली है। जीरो एक्सपी है, देखते हैं क्या होता है। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल जो अपना अल्ट्रा जाइंट गोल्ड फार्म है वो देखने में कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है। और फाइनली गाइस हम लोग इससे एकदम टॉप तक पहुंच चुके हैं। जल्दी से हम लोग इस वाले स्काफोल्डिंग को हटाते हैं, ये स्टोन ब्रिक्स भी हमें तोड़ने पड़ेंगे। और अभी फटाफट से हमें यहाँ पर जंप मारकर दो तीन स्टोन ब्रिक्स लगाकर ऊपर पहुंचना है। और लेट्स गो गाइस, फाइनली हम लोग यहाँ तक पहुंच चुके हैं। फटाफट से और ऊपर चलते हैं और यहाँ पर एक एक्सपी पड़ी हुई थी जो लास्ट टाइम मेरी थी, एक एक्सपी मेरी बढ़ गई है। और अभी फिलहाल हम लोग यहाँ पर चढ़ते हैं और इनसे मजे लेते हैं, देखते हैं अब हमारी कितनी एक्सपी ये लोग बढ़वा देंगे। तो चलो एक साइड के बंदे को मैंने मार दिया है, दूसरे साइड वाले को भी तंग कर देते हैं। और ओ, गलती से मैंने इसे ओपन कर दिया था और भाई सारे के सारे भाग कर अभी बहुत तेज आ रहे हैं। ये छोटे वाले पार कर कर तो नहीं आ जाएंगे इस तरफ। ओके तो गाइस ये आकर गिरने तो लग गए हैं बट अभी तक मेरी एक्सपी नहीं बढ़ी है। हेलो ये क्या हो रहा है? मैंने ये ट्रैपडोर थोड़ा सा ऊपर लगा दिया क्या? मेरी जरा सी भी एक्सपी नहीं बढ़ी यार अभी तक।
एक एक्सपी की एक एक्सपी है जो मेरे को पहले मिली थी। ओके वहां पर एक्सपी आ रही है बट ये कलेक्ट नहीं हो रही भाई, कोई मिस्टेक है क्या यार? इतना परफेक्ट बनाया है, क्या करे क्या। ओ भाई ये क्या, एक सेकेंड, मैं दिमाग में गाना गा रहा हूँ, क्या करे क्या करे, और झटके से गए सीधा 22 एक्सपी हो गई। हेलो भाई 22 के भाई ये क्या हो रहा है, कैसा सा फार्म है? 26 सीधा 2 एक्सपी बढ़ रही है, पहली बार मैं ऐसा देख रहा हूँ भाई। मतलब ना नीचे काफी सारी एक्सपी कलेक्ट हो रही है और वो सीधा एक ही बार में उड़ के मेरे पास आ जा रही है। देखो 26 है ना, अभी सीधा 28 या 30 होने वाली है। भाई इतनी तेज एक्सपी कैसे बढ़ रही है इस वाले फार्म में? ऐसे गोल गोल चक्कर काटते रहता हूँ ताकि सारी एक्सपी मेरे को मिलते रहे। 29 होगी भाई, भाई 30 होगी। ओ वो मार भी रही है मेरे को। यहाँ पर वो दूसरा वाला ज़ोंबी भी आया था ना शायद, पता नहीं मेरे को दिखा। ओके यहाँ पर पहले मैं खड़े होता हूँ भाई, ये जो भी है बहुत खतरनाक फार्म है भाई साहब। 15 सेकंड के अंदर 32 एक्सपी किस फार्म में होती है भाई? सबसे बेस्ट एक्सपी फार्म होगा अभी तक का मेरे हिसाब से तो भाई ये मेरे लिए। और ये ज़ोंबी यहाँ पर कैसे आ रहे हैं भाई? तेरी भैंस की तेरा क्या काम है यहाँ पे भाई? ये दूसरे वाले ज़ोंबी कहाँ से आ रहे हैं भाई पता नहीं, बट जो भी है बहुत तगड़ा सीन चल रहा है। काफी सारे इधर इनको ना मुझे परेशान करना पड़ेगा। ये देखो जो दूसरे वाले हैं ना, इनको जैसे ही मैं मारूंगा ना ये भागते हुए मेरे पास आएंगे और फिर जो मेरी एक्सपी है वो डबल स्पीड में बढ़ने वाली है भाई। पंद्रह सेकंड नहीं, मान लो एक मिनट के अंदर भी थर्टी फोर एक्सपी भाई इंपॉसिबल है, वो भी एक सर्वाइवल वर्ल्ड में। तो कैसे को बिना फिलहाल इधर मैं चुपचाप से ना कंट्रोल दबाकर बैठ चुका हूं ताकि जितनी भी एक्सपी इधर आ रही है ना सारी मेरे पास आकर कलेक्ट हो जाए। और अभी ये आ रही है, ऐसी बात नहीं है कि मेरे पास आ नहीं रही। और ये चिकन के ऊपर कहां से बैठ के आ रहा है भाई, क्या हो रहा है यहाँ पर? कुछ भी हो जा रहा है भाई, मेरे को कुछ नहीं पता भाई, अलग ही अलग से मॉब्स आ रहे हैं। तो गाइस सर मैं ना सही बता रहा हूँ, अगर मैं इधर 10 मिनट एएफके खड़ा हो गया ना तो मेरी एक्सपी जहां तक मुझे लग रहा है 100 पार कर जाएगी। फिलहाल ये बात मुझे मालूम है कि 30 एक्सपी के बाद ये थोड़ी धीरे धीरे बढ़ती है, बट फिर भी यार 37 होने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगा है। और अभी फिलहाल इनको तंग करना पड़ेगा तब ये भाग कर आएंगे। देखो एक को मैंने मारा और वो देखो भाई पूरे को पूरा झुंड वहां से भागता हुआ आ रहा है मेरे को मारने के लिए। ये सारे आए, अब इसके अंदर धड़ाई धड़ गिरेंगे और मेरी एक्सपी अब बढ़ने वाली है भाई। बहुत ज्यादा तगड़ा फार्म है, बेचारे 24-24 माइन कार्ट के ऊपर बैठ रहे हैं और मर जा रहे हैं फिलहाल। हाँ ये तो मैंने देख लिया, पहले ना 10 मिनट ना यहाँ पर हम लोग नॉर्मल खड़े हो जाते हैं, फिर देखते हैं। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल मुझे यहाँ पर खड़े खड़े टोटल 10 मिनट हो चुके हैं और मेरी एक्सपी भी 60 पार हो चुकी है। तो जहां तक मुझे लगता है अगर मैं यहाँ पर एक घंटा खड़े हो जाऊंगा ना तो 100 एक्सपी पार हो जाएगी, क्योंकि 50 के बाद ना एक्सपी बढ़ना और भी काफी ज्यादा स्लो हो गई है। बट हाँ फिर भी बहुत तेज बढ़ रही है क्योंकि काफी ज्यादा आके भाई मरे जा रहे हैं। देखो 60 अभी हुई थी, 61 भी होने वाली है। लेकिन सबसे बड़ी गड़बड़ ये हुई है कि मेरी सबसे ज्यादा खतरनाक वाली बो भाई मैंने तोड़ डाली। मैं उस पर मेंडिंग लगा रहा था बट यार लगी नहीं ना उस पर अनब्रेकिंग लगी, और अभी वो बो जो है टूट चुकी है। अपनी एक्सपी 61 होगी यार, ये 10 मिनट में 61 हुई है। सही है देखो 62 भी पहुंचने वाली है, बहुत तेज बढ़ रहे हैं भाई। 100 आधे घंटे में मेरे हिसाब से हो जाएगी जहां तक मुझे लग रहा है। अभी फिलहाल ना जल्दी से हम लोग एक बार नीचे चलते हैं और देखते हैं गोल्ड कितना इकट्ठा हुआ। भाई मेरे को बहुत दुख है, मेरी बो पूरी खराब हो गई। और हेलो एक सेकंड, सेवन गोल्ड इंगट, इतने सारी गोल्डन नगेट्स और ये जितनी भी स्वॉर्ड है इन सभी को अगर मैं फर्नेस में स्मेल्ट करके कन्वर्ट करूंगा तो वहां से भी मुझे काफी सारा मतलब गोल्ड मिलने वाला है। इसके अंदर भी एक गोल्ड इंगट है, मतलब गोल्ड मिल रहा है उतना भी ज्यादा नहीं मिल रहा, बट नगेट्स को जब मैं कन्वर्ट करूंगा और ये स्वॉर्ड को स्मेल्ट करूंगा तो बहुत ज्यादा ये होने वाला है। तो अभी ना मेरे पास कॉबलस्टोन नहीं है, वरना मैं फर्नेस से अभी कन्वर्ट कर कर दिखाता। भाई अगर देखा जाए ना एक हिसाब से तो इसके अंदर से मुझे बहुत सारा गोल्ड मिल रहा है। देखो मैं कलेक्ट करूंगा ना तो आपको पूरा पता चलेगा। ये जितनी भी गोल्डन स्वॉर्ड है ना इसको भी आप लोग सब समझ लो कि हाँ भाई ये गोल्डन नगेट्स ही है, मतलब इससे हमें काफी सारा गोल्डन इंगट ही मिलने वाला है। तो इसको भी कलेक्ट करते हैं। भाई सच्ची में ढेर सारा गोल्ड है ये, मतलब दस मिनट में इतना सारा मिल गया यार, खड़े खड़े कुछ करना भी नहीं पड़ा। और अगर मैं यहाँ पर एक घंटा खड़ा होगा तो, तो भाई साहब तबाही मचने वाली है। तो गाइस यार मैं ना बिल्कुल सही बता रहा हूँ, इस फार्म का ना कोई भी जवाब नहीं है। एक काम करता हूँ, मैं ना एक क्राफ्टिंग टेबल इधर बनाता हूँ ताकि हमें पता चल जाए कि आखिरकार कितने गोल्डन इंगेट्स मेरे को मिल चुके हैं। इन सभी नगेट्स को भी मैं कन्वर्ट करने वाला हूँ। और हाँ ये बात याद रखना, जो स्वॉर्ड है वो भी गोल्ड ही है। तो ओके गाइस यार जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि सिर्फ और सिर्फ दस मिनट के अंदर हमें कितना सारा गोल्डन इंगट मिल गया है। और अभी जब ये सारा का सारा कन्वर्ट हो जाएगा तो मुझे नहीं मालूम आखिरकार ये कितना सारा होने वाला है, भाई तबाही मचने वाली है असली। और अभी फिलहाल चलो ऊपर चलते हैं, खड़े होंगे आराम से। और ये देखो भाई एक्सपी अभी भी आए जा रही है। और अभी फिलहाल मेरे को एक बो लेकर आनी पड़ेगी, वरना मेरे को ऊपर जाके इनकी किल्स आकर आनी है, बस ऐसे तो किल्स आ नहीं पाऊंगा, बो ही मारनी पड़ती है। चलो कोई नहीं गाइस, अगर आपको आज की वाली वीडियो अच्छी लगी तो फटाफट से इस वीडियो को जाकर लाइक कर देना। और भाई इस वीडियो पर तो पक्का से आठ लाख लाइक प्लीज यार इस पे कंप्लीट कर दो, क्योंकि भाई सच्ची में काफी ज्यादा टाइम लग गया इस फार्म को बनाने में। मतलब मुश्किल तो नहीं था बट बहुत ज्यादा बड़ा था, तो काफी सारे ब्लॉक्स लगाए, बहुत टाइम लग गया। तो जल्दी से आओ आठ लाख लाइक कंप्लीट कर दो। जो भी चैनल पे चैनल Subscribe कर देना, मुझे Instagram पे जल्दी से आकर फॉलो कर लो। और जिसने गाइस अभी तक Discord सर्वर ज्वाइन नहीं करा, Discord सर्वर ज्वाइन कर लो। Instagram में Discord दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.